तो हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे IICT institute के यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे IICT institute के यूट्यूब चैनल पर आप सभी को iibf की लेटेस्ट वीडियोज़ मिलती रहती हैं। तो दोस्तों, आप सभी का हमारे iict institute के चैनल पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की यह वीडियो आप सभी के लिए iibf के क्वेश्चंस पर आधारित वीडियो है। तो दोस्तों, हमारे वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो आइए दोस्तों, हम देरी ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर पहले क्वेश्चन से शुरुआत होती है। पहला क्वेश्चन है, बैंक एक ऐसी संस्था है जिसे से या को जमा राशियाँ स्वीकार करना और धन उधार देना होता है। यही क्वेश्चन आपको अंग्रेजी में मिलेगा। The bank is an institution which has to accept deposits from and lend money to. यहाँ पे ब्लैंक स्थान है, इसको आपको देना है, फिल करना है। तो बैंक एक ऐसी संस्था होती है जिसे या किसको जमा राशि स्वीकार करना है, धन उधार देना होता है। ये आपको क्वेश्चन में पूछ रहा है कि बैंक का कार्य क्या होता है। तो यहाँ पे ऑप्शंस आपके सामने हैं, समाज या जनता के सभी सदस्यों, all members of society are public, समाज के मध्यम वर्ग, मिडिल क्लास ऑफ सोसाइटी, समाज के समृद्ध वर्ग यानी रिच क्लास ऑफ सोसाइटी, समाज के गरीब वर्ग, पुअर क्लास ऑफ सोसाइटी। तो जो बैंक ऐसी संस्था होती है जो समाज या जनता के सभी सदस्यों को जमा राशि स्वीकार करना और धन उधार देना होता है, ये बैंक का कार्य होता है। आपका सही ऑप्शन होगा A number, all members of society are public. ये आपका क्वेश्चन का आंसर होगा ए नंबर। यही आपको आंसर के रूप में चूज करना है। हिंदी में अगर देखेंगे तो हिंदी में ऑप्शन आपका है समाज या जनता के सभी सदस्यों। अंग्रेजी में क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन का आंसर आपका रहेगा all members of society are public. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने बैंकिंग संस्कृति को अत्यधिक परिवर्तित कर दिया है? इंग्लिश में क्वेश्चन रहेगा, which one of the following has hugely changed the banking culture, यानी जो बैंक की संस्कृति को बदल दिया है, किसने बदल दिया है, तो आपको ऑप्शन में देखकर उत्तर देना है। ऑप्शन रहेंगे बैंकों को उपलब्ध अधिक परिचालनात्मक स्वतंत्रता, यही अंग्रेजी में मिलेगा more operational freedom available with banks. Next option है देश के दूर दराज वाले स्थानों तक बैंकिंग का प्रसार फैलाव, spread of banking to the remote corners of the country. सुदृढ़ बैंकों का कमजोर बैंकों के साथ विलयन, यानी merger of the strong banks with the weak bank. Next option है बैंकिंग में प्रौद्योगिकी की बढ़ते उपयोग और अंगीकरण, increased use and adoption of the technology in banking. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपका क्या होगा इन चार ऑप्शन में से, कि कह रहा है कि किसने बैंकिंग संस्कृति को अत्यधिक परिवर्तित कर दिया है? यानी which of the following has hugely change the banking culture. Banking संस्कृति को बदलने वाला कौन सा है, आपको ऑप्शन देना है। यहाँ पे सही ऑप्शन आपका इन चार ऑप्शन के अकॉर्डिंग रहेगा बी नंबर, देश के दूर दराज वाले स्थानों तक बैंकिंग का प्रसार फैलाव, spread of banking to the remote corners of country, इसी ने बैंकिंग संस्कृति को अत्यधिक परिवर्तित कर दिया है। यही ऑप्शन आपका बी नंबर सही होगा। ठीक है दोस्तों, बी नंबर सही आंसर आपका होगा। अंग्रेजी में यही क्वेश्चन रहेगा, which one of the following service is not among the miscellaneous services provided by bank. Option है एस्क्रो सेवाएं, सुरक्षित अभिरक्षा सेवाएं, न्याय सधारिता और निष्पादक सेवाएं, स्थावर संपदा एजेंसी सेवाएं। तो इन चार ऑप्शन में से ऐसे ऑप्शन बताना है जो बैंकों द्वारा प्रदान की जाने वाली में सेवाओं में शामिल नहीं है। ठीक है, तो बैंक में जो सेवाएं जो शामिल नहीं है, जो प्रदान नहीं की जाती बैंक द्वारा, वो है स्थावर संपदा से एजेंसी सेवाएं, यानी रियल एस्टेट एजेंसी सर्विसेज। ये ऑप्शन आपका सही होगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है पीओएस, इसको अंग्रेजी में बोलते हैं पोस, का पूर्ण रूप है। Full form of POS is, क्या है फुल फॉर्म पॉस का? ऑप्शन है payment on sale, payment on sale, point of sale, point of settlement, purchase and sale. ये क्वेश्चन मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि पीओएस का फुल फॉर्म क्या है। तो पीओएस का फुल फॉर्म होता है पॉइंट ऑफ सेल, जो कि ऑप्शन बी में है पॉइंट ऑफ सेल, यही आपका सही आंसर माना जाएगा, point of sale. Next question है भारतीय स्टेट बैंक एक है, यहाँ पे ब्लैंक स्थान है। अब भारतीय स्टेट बैंक क्या है? S B I is a, यहाँ पे ब्लैंक स्थान है। एस बी आई क्या है? यहाँ पे हिंदी अंग्रेजी में दोनों आपका कॉम्बिनेशन है इस सीरीज में, और इस तरह की आपको सीरीज मिलती रहेंगी लगातार, एक या दो दिन के अंदर अंदर आती रहेंगी। तो आप वीडियो में बने रहिएगा, इसी तरह वीडियो देखते रहिएगा, चैनल में बने रहिएगा। ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है निजी क्षेत्र का बैंक, प्राइवेट सेक्टर बैंक, सहकारी बैंक जो कोऑपरेटिव बैंक होता है, सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक जिसको पब्लिक सेक्टर बैंक कहते हैं, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक जो रीजनल रूरल बैंक होता है। तो भारतीय स्टेट बैंक कौन सा बैंक होता है, आप सभी को पता होना चाहिए, ये पता होगा भी कि भारतीय स्टेट बैंक एक सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक माना जाता है, सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक। ठीक है, ऑप्शन सी नंबर सही होगा, सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है भारतीय स्टेट बैंक। ठीक है, ऑप्शन सी है सार्वजनिक क्षेत्र, public sector bank. Next question है दोस्तों, लघु वित्त बैंकों में से अपेक्षित है कि वे कम से कम 50 ऐसे ऋण प्रदान करें जिनकी रकम प्रति उधारकर्ता, यहाँ पे ब्लैंक स्थान है। इंग्लिश में यही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, small finance banks are required to provide, यहाँ पे डी होगा सॉरी दोस्तों, provide at least 50% of loans whose amount for borrower, borrower. यहाँ पे ऑप्शन है 25 लाख रुपए से अनधिक हो, does not exceed rate 25 lakh, 30 lakh रुपए से अनधिक ना हो, 35 लाख रुपए से अनधिक ना हो, 50 लाख रुपए से अनधिक हो। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन होगा आपका, क्वेश्चन देख के ही आपको सही ऑप्शन चूज कर लेना है। एग्जाम में इसी तरह के क्वेश्चन सेम आपको यही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे इस समय जो करंट एग्जाम चल रहे हैं। तो लघु वित्त बैंकों से अपेक्षित है कि वे कम से कम 50 ऐसे ऋण प्रदान करें जिनकी रकम प्रति उधारकर्ता ऑप्शन होगा 25 लाख रुपए से अनधिक हो, यानी does not exceed rate 25 lakh, ठीक है, रुपीस जो है 25 लाख से अधिक ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे देश में विविध प्रकार के सहकारी बैंक मौजूद हैं, निम्नलिखित में से कौन सा बैंक उनमें से एक नहीं है? ठीक है, कौन सा ऐसा बैंक है जो उनमें से एक नहीं है? ऑप्शन दिया हुआ है, अंग्रेजी में यही क्वेश्चन देखेंगे तो रहेगा there are various varieties of cooperative banks in our country, which one of the following is not one of them. इनमें से कौन सा नहीं है? तो सही ऑप्शन आपका क्या है? ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं शहरी सहकारी बैंक जिसको अर्बन कोऑपरेटिव बैंक कहते हैं, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक जिसको रीजनल रूरल बैंक कहते हैं, भूमि विकास बैंक जो लैंड डेवलपमेंट बैंक होता है, जिला मध्यवर्ती बैंक यानी डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा आपका क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, यानी क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक जो ऐसा बैंक होता है वो उनमें विविध प्रकार के सहकारी बैंकों में से मौजूद नहीं होता है, ये होता है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, रीजनल रूरल बैंक। यही ऑप्शन आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मियादी जमा को यहाँ पे ब्लैंक स्थान है के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। तो जो मियादी जमा होता है अंग्रेजी में देखते हैं, a fixed deposit is classified as, fixed deposit को ही मियादी जमा कहते हैं। तो इसका सही ऑप्शन आपको बताना है, ऑप्शन देखकर आंसर बताना है। मांग जमा है कि डिमांड डिपॉजिट, ऋण उत्पाद यानी लोन प्रोडक्ट, सावधि जमा, टर्म डिपॉजिट, उपर्युक्त में से कोई नहीं, नन ऑफ द एबो। तो मियादी जमा को किस रूप में वर्गीकृत किया जाता है? तो दोस्तों मियादी जमा को टर्म डिपॉजिट के रूप में वर्गी वर्गीकृत किया गया है, जो कि ऑप्शन सी में है, टर्म डिपॉजिट यानी हिंदी में कहेंगे तो सावधि जमा, term deposit. Okay, next question है, बैंकिंग लाभ का प्रमुख स्रोत है। बैंकिंग लाभ का प्रमुख स्रोत क्या है? ऑप्शन आपको दिया है कि यानी कह रहा है कि बैंक को सबसे ज्यादा लाभ किसमें मिलता है। अंग्रेजी में यही क्वेश्चन मिलेगा, the major source of banking profit is the. Option है बीमा उत्पादों पर अर्जित कमीशन यानी commission on insurance products, ऋणों एवं अग्रिमों से ब्याज आय, interest income from loans and advances, विप्रेषण सेवाओं के लिए प्रभारित शुल्क, fee charge for remittance services, mutual फंडों की बिक्री पर अर्जित commission, commission earned on sale of mutual fund. तो बैंकिंग लाभ का जो प्रमुख स्रोत होता है, जो बैंक का सबसे ज़्यादा लाभ होता है, वो होता है ऋणों एवं अग्रिमों से ब्याज आय।
जो interest income from loans and advances होते हैं उन्हीं से बैंकों को सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। ऑप्शन आपका इसीलिए ये बी नंबर सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन किसी बैंक के मूल कार्यों का वर्णन करता है? Which one of the following statement describe the basic function of a bank. तो कौन सा कथन बैंक के मूल कार्यों का वर्णन करता है, यानी बैंक का मूल कार्य क्या होता है इन कथनों के अकॉर्डिंग। ऑप्शन है धन उधार देना और उसे वसूल करने के लिए वसूली एजेंटों को नियुक्त करना, यानी to let lend money and to appoint recovery agent to recover. Option B है जमा राशियों के रूप में धन स्वीकार करना और उसे विधि सम्मत कारोबारी उद्देश्यों के लिए उधार देना, to accept money in the form of deposits and to lend it for legitimate business purpose. Option C में है कर भुगतान स्वीकार करना तथा उसे सरकार को विप्रेषित करना, to accept tax payments and to remit it to the government. Next option है ग्राहकों की ओर से धन विप्रेषित करना और मांग ड्राफ्ट जारी करना, to remit money on behalf of customers and to issue demand draft. इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा कि बैंक का मेन कार्य क्या होता है जो यहाँ पे वर्णन करता है आपका। तो बैंक का जो मेन कार्य होता है वो होता है आपका ऑप्शन बी में है जमा राशियों के रूप में धन स्वीकार करना और उससे विधि सम्मत कारोबारी उद्देश्यों के लिए उधार देना, to accept money in the form of deposit and to lend it for legislative business purposes, यानी जब जैसे लोन के रूप में बांट दे बैंक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है इस सीरीज का, निम्नलिखित में से कौन सी जमा राशि जमाकर्ता के लिए एक वर्ष में ब्याज की अधिकतम रकम अर्जित करती है? मान ले कि जमा की रकम एक समान है। Which one of the following deposits earn the maximum amount of interest to the depositor of one year? Option है मासिक आधार पर देय साधारण ब्याज वाली मियादी जमा, a fixed deposit with simple interest payable monthly, तिमाही आधार पर देय चक्रवृद्धि ब्याज वाली जमा, a deposit with quarterly compound interest, तिमाही आधार पर देय साधारण ब्याज वाली मियादी जमा, a fixed deposit with simple interest payable quarterly. ऊपर वर्णित सभी तीनों ही जमा राशियां ब्याज की रक-, साधारण समान रकम अर्जित करती हैं। All the above three deposits earn equal amount of interest. इस क्वेश्चन का सही आंसर आपका क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए में होगा मासिक आधार पर देय साधारण ब्याज वाली मियादी जमा, a fixed deposit with simple interest payable monthly. यही आपका सही आंसर होगा।
वीडियोज मिलती रहेंगी। तो दोस्तों
तो ये बारहवां क्वेश्चन आपका है। यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी क्वेरी सर्विस आधार मैपर, जिसको अंग्रेजी में क्यू एस ए एम का उपयोग है।
यही क्वेश्चन आपको अंग्रेजी में मिलेगा। Which one of the following is use of the query service Aadhaar mapper Q S A M. इनके ऑप्शंस हैं बैंक से खाता खोलने जाने की स्थिति जानना, to know account opening status with bank, Aadhaar bank से आधार सीडिंग की स्थिति जानना, to know Aadhaar seeding status with bank. तीसरा ऑप्शन है बैंक से खाते में शेष की जानकारी प्राप्त करना, इंग्लिश में है to know account balance with the bank. चौथा ऑप्शन है बैंक से जारी चेकों की स्थिति की जानकारी प्राप्त करना, इसको अंग्रेजी में है to know cheque issued with issued status with bank. तो इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन है कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी क्वेरी आधार मैपर का उपयोग है, यानी आधार मैप किससे किस सिस्टम के अंतर्गत किया जाता है, यानी किस कौन सा जो है तरीका है जिससे आधार मैप किया जाता है। आपको इस क्वेश्चन का आंसर इसके अकॉर्डिंग बताना है। तो जो आधार मैप होने का तरीका होता है वो बैंक से आधार सीडिंग की स्थिति जानना, यानी बैंक में जो आधार सीडिंग होती है उसी आधार पे क्यू एस ए एम यानी आधार क्वेरी आधार सर्विस मैपर का यूज किया जाता है। तो ऑप्शन यहाँ पे सही होगा to know Aadhaar seeding status with bank, यही आपका सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आवर्ती जमा को यहाँ पे ब्लैंक स्थान है के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। अंग्रेजी में क्वेश्चन इसी तरह का आएगा कि a recurring deposit is classified as, तो जो आवर्ती जमा है उसको किस रूप में वर्गीकृत किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं, मांग जमा यानी डिमांड डिपॉजिट जिसको डीडी बोलते हैं, संकर हाइब्रिड डिपॉजिट जो फ्लेक्सी जमा होता है, और सावधि जिसको टर्म डिपॉजिट बोलते हैं। तो आवर्ती जमा जो होता है उसको अन्य नाम जो होता है उसका होता है टर्म डिपॉजिट। टर्म डिपॉजिट जो होता है वो आवर्ती जमा का उसी रूप में वर्गीकृत किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मियादी जमा रसीदों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? Which one of the following is true in regard to fixed deposit receipt. तो जो मियादी जमा रसीद होती हैं उनके संबंध में इन चार ऑप्शन में से कौन सा सही है? यहाँ पे पहला ऑप्शन है यह किसी चेक की भांति अंतरणीय होती है, यानी it is transferable like a cheque. दूसरा ऑप्शन है यह एक परक्राम्य लिखत होती है, यानी it is a negotiable instrument. तीसरा ऑप्शन है यह केवल उसकी देय या नियत तिथि को ही देय होती है, इसको अंग्रेजी में कहेंगे it is payable only on its due date. Last option है यह जारीकर्ता शाखा में ही देय होती है, यानी it is payable at the branch of issue. तो यहाँ पे कह रहा है कि मियादी जमा जो फिक्स डिपॉजिट होती है उनके संबंध में कौन सा कथन सत्य है। तो जो फिक्स डिपॉजिट होती है वह केवल उसकी देय या नियत तिथि को ही देय होती है, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। यही ऑप्शन आपका सही माना जाएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है चालू खाते को और खाते के नाम से भी जाने जाते हैं। तो जो चालू खाते होते हैं, जो current accounts and saving accounts are also known as, जो सेविंग अकाउंट और करंट अकाउंट है उनको और किस नाम से जाना जाता है, ये क्वेश्चन में पूछ रहा है। ऑप्शन है आपके मियादी जमा यानी फिक्स डिपॉजिट्स, मांग जमा यानी डिमांड डिपॉजिट्स, सावधि जमा यानी टर्म डिपॉजिट्स, उपयुक्त सभी। तो जो चालू खाते और बचत खाते होते हैं वो होते हैं एक प्रकार के डिमांड डिपॉजिट, जिसको डीडी बोलते हैं, यानी मांग जमा, हिंदी में मांग जमा। चालू खाते और बचत खाते एक प्रकार के मांग जमा खाते कहलाए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी तरह, दो वर्षों की एक सामान्य आवर्ती जमा में जमा करता, तो जो दो वर्षों की सामान्य आवर्ती जमा होती है उसमें जमाकर्ता का क्या कार्य होता है, यही अंग्रेजी में देखेंगे तो लिख के आ रहा है यहाँ पे, in a normal recurring deposit for two years the depositor makes. तो जो जमाकर्ता होता है वो क्या करता है, ऑप्शन है चार, दो वर्षों तक एक निश्चित राशि मासिक आधार पर जमा करता है, monthly deposit of a fix sum for two years. Option B रहेगा पूरी राशि शुरुआत में ही जमा कर देता है, deposit of the entire amount at the beginning. B number. इसी तरह सी नंबर में है दो वर्षों के लिए एक निश्चित राशि वार्षिक आधार पर जमा करता है, जो कि अंग्रेजी में ऑप्शन है early deposit of a fix sum for two years. यही चौथा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं, नन ऑफ द एबव। तो दो वर्षों की जो एक सामान्य आवर्ती जमा होती है उसमें जमाकर्ता को क्या करना पड़ता है, ऑप्शन आपका कौन सा सही होगा इस क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन का जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए कि दो वर्षों तक एक निश्चित राशि मासिक आधार पर जमा करता है। ठीक है, ये ऑप्शन आपका सही होगा कि दो वर्षों तक एक निश्चित राशि मासिक आधार पर जमा करता है। ठीक है दोस्तों, ये ऑप्शन आपका माना जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चालू खातों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो जो चालू खाते होते हैं, which one of the following statement is not true in respect of current accounts. तो चालू खातों के संबंध में निम्नलिखित जो ऑप्शन दिए हैं ये इनमें से कह रहा है कौन सा सत्य नहीं है। ऑप्शन है व्यक्ति इंडिविजुअल चालू खाते खोल सकते हैं, individual can open current accounts. तो कोई भी व्यक्ति जो होता है चालू खाते खोल सकता है। बैंक स्वविवेक पर चालू खातों पर ब्याज अदा कर सकते हैं, bank can pay interest on current accounts at their discretion, यानी बैंक स्वविवेक पर चालू खातों पर ब्याज अदा कर सकते हैं। चालू खातों पर ओवरड्राफ्ट सुविधा मंजूर की जा सकती है। Overdraft facility can can be granted on a current account. चालू खातों में लेन देनों की संख्या पर कोई प्रतिबंध नहीं है। There is no restriction on the number of transaction in a current account. तो जो चालू खातों के संबंध में कह रहा है कौन सा कथन सही नहीं है, तो जो चालू खाते होते हैं उसमें क्या नहीं होना चाहिए कि चालू खाते को बैंक स्वविवेक पर ब्याज अदा नहीं कर सकता है। बैंक चाहे जो भी खाता हो वो अपने विवेक पर ब्याज अदा नहीं करेगा, ब्याज अपनी जेब से नहीं देगा। तो इसलिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन कौन सा है, जो सत्य कथन नहीं है वो यही होगा बी नंबर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोई भी बैंक अधिकतम, या ऑप्शन है, अवधि के लिए मियादी जमा राशि स्वीकार कर सकता है। A bank can accept fixed deposit for a maximum period. तो जो फिक्स्ड डिपॉजिट होता है उसमें कितने सालों के लिए फिक्स्ड की जा सकती है, ये ऑप्शन आपको पूछ रहा है क्वेश्चन में। तो जो फिक्स्ड डिपॉजिट होती है दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा कि एफडी जो होती है वो मैक्सिमम मिनिमम जो होती है वो सात दिन के लिए होती है और मैक्सिमम जो होती है वो दस साल के लिए होती है। दस साल तक की एफडी होती है यानी फिक्स्ड डिपॉजिट। तो यहाँ पे दस वर्ष आपका सी नंबर में है, इसलिए आपका यही क्वेश्चन सही होगा कि बैंक जो है वो अधिकतम दस वर्ष के लिए मियादी जमा राशि स्वीकार कर सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाता खोलने का फॉर्म जिसके आधार पर बैंक खाता खोला जा सकता है अनिवार्य रूप से एक होती है या होता है। An account opening form based on which bank account is opened is essentially. तो जो खाता खोलने का फॉर्म होता है वो किस रूप से होता है, क्या होता है? यहाँ पे ऑप्शन है ज्ञापन यानी ये मेमोरेंडम है, मांग है ए रिक्वेजिशन है, संविदा है यानी एक कॉन्ट्रैक्ट है, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो जो खाता खोलने का फॉर्म होता है उसमें हम लोग केवाईसी करते हैं, एक हम अपनी रिक्वेस्ट लगाते हैं कि हमें खाता खोलना है, खोला जाए। तो एक प्रकार से ये जो खाता खोलने का फॉर्म होता है वो एक प्रकार से रिक्वेस्ट लगाने वाला रिक्वेजिशन होता है, यानी मांग होती है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी में है मांग, यही जो कि सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बैंक के ग्राहक पद में का समावेश नहीं है। The term bank customer does not include. तो जो बैंक में ग्राहक शब्द होता है, पद होता है, वो किस किसमें समावेश न, समावेशन नहीं होता है इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग। ऑप्शन है अपना खाता खोलने के इरादे से बैंक में आने वाली किसी भी व्यक्ति यानी anyone coming to the bank with the intention of opening his account, bank के साथ बैंकिंग लेन देन करने वाले किसी भी व्यक्ति, anyone conducting banking transaction with the bank, bank के वैयक्तिक उधारकर्ता, an individual borrower of bank, bank में जमा खाते रखने वाली किसी भी विधिक संख्या यानी company, an legal entity having a deposit account with the bank. तो बैंक जो ग्राहक पद में समावेशन नहीं होता है वो क्या नहीं होता है? ऑप्शन नंबर सी में है कि बैंक के वैयक्तिक उधारकर्ता, जो उधारकर्ता वैयक्तिक यानी इंडिविजुअल होते हैं बैंक में, ये चीज़ें नहीं होती है कि उधारकर्ता बैंक के लिए स्पेशली हो। ठीक है, इसलिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी नंबर समावेशन नहीं होता है में सी नंबर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केवाईसी प्रक्रिया का मुख्य उद्देश्य दस्तावेजी साक्ष्य के माध्यम से ग्राहक की पहचान और क्या यहाँ पे होना है, सुनिश्चित या प्रमाणित करना होता है। KYC process is intended to establish identity and of a customer through documentary evidence. यहाँ पे है कि केवाईसी का जो मेन उद्देश्य होता है दस्तावेजी साक्ष्य के माध्यम से ग्राहक की पहचान यानी पता या एड्रेस, आय, इनकम, पेशा, ऑक्यूपेशन, उपर्युक्त सभी। तो जो केवाईसी होती है, केवाईसी से जो कस्टमर होता है उसका पता भी मालूम चलता है कि कहाँ का है, उसकी इनकम का तो पता नहीं चलता है लेकिन इनकम उसमें आ ही जाती है। पेशा जो होता है ऑक्यूपेशन वो भी है। तो जो ऑप्शन है एक प्रकार से उपर्युक्त सभी में आएगा, उपर्युक्त सभी, ये चीज़ें आपको पता चल जाती हैं केवाईसी में। इसमें पूछा जाता है कहाँ से हो, क्या करते हो, क्या नहीं, ये केवाईसी के अंतर्गत आ जाता है।
क्वेश्चन है।
अपने ग्राहक को जानिए संबंधी मानदंडों पर दिशा निर्देश द्वारा जारी किए जाते हैं।
तो दोस्तों
Guidelines on KYC norms are issued by. तो जो केवाईसी होता है, जो अपने ग्राहक को जानिए, जो हिंदी में बोलते हैं केवाईसी को, ये दिशा निर्देश कौन जारी करता है? ऑप्शन है भारतीय रिजर्व बैंक, आरबीआई, भारत सरकार, जीओआई, विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। तो जो केवाईसी के दिशा निर्देश जारी करने वाले होते हैं वो होता है आरबीआई, जिसको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कहा जाता है। ठीक है, आरबीआई ही केवाईसी से संबंधित जो मानदंड होते हैं वो निर्धारित करती है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे जो तेईसवां क्वेश्चन है, क्वेश्चन है केवाईसी का पूर्ण रूप है। चूँकि दोस्तों मैंने जो पिछले क्वेश्चन में भी ये चीज़ें बताई थी आपको कि केवाईसी का पूर्ण रूप क्या है, ये क्वेश्चन आपको ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, लेकिन एग्जाम में बार-बार आने की वजह से क्वेश्चन कुछ रिपीट भी हो रहे हैं। तो आप सभी ये ना सोचिए कि सर आप क्वेश्चन रिपीट कर रहे हैं, तो रिपीट करने के यही रीज़न है कि ये क्वेश्चन बार-बार आ रहे हैं। तो दोस्तों केवाईसी का जो पूर्ण नाम होता है आप सभी को पता है कि केवाईसी का जो पूरा नाम होता है नो योर कस्टमर्स, ये फुल फॉर्म होती है केवाईसी की। ठीक है, यही अंग्रेजी में भी इसी तरह क्वेश्चन आएगा केवाईसी मीन्स, तो KYC means know your customer. Okay, next question है दोस्तों, यहाँ पे अगला क्वेश्चन है धन शोधन, जिसको मनी लॉन्ड्रिंग कहते हैं, कि तीन चरणों का सही क्रम कौन सा है। अंग्रेजी में यही क्वेश्चन आएगा, which is the correct sequence of the three stages of money laundering. तो मनी लॉन्ड्रिंग के जो तीन चरण होते हैं वो कौन से होते हैं? तो दोस्तों मनी लॉन्ड्रिंग के जो तीन चरण होते हैं वो होते हैं प्लेसमेंट यानी नियोजन, परतबंदी या स्तरण यानी लेयरिंग या स्तरण जिसको बोलते हैं, एकीकरण यानी इंटीग्रेशन। ये मनी लॉन्ड्रिंग के तीन चरण होते हैं। पहला ऑप्शन आपका सही होगा इस क्वेश्चन में। बाकी आपके हैं परतबंदी, परिमार्जन, नियोजन, एकीकरण पर परतबंदी या नियोजन, नियोजन, शोधन, परिमार्जन। तो नियोजन, परतबंदी और एकीकरण, ये ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का, धन शोधन के तीन चरणों का सही क्रम के रूप में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लघु खातों के मामले में खाता के आधार पर खोला जाता है। तो जो दोस्तों लघु खाते होते हैं वो किस आधार पे खोले जाते हैं, किस बेस पे खोले जाते हैं, वो क्वेश्चन आपको पूछ रहा है। यही क्वेश्चन अगर आप देखेंगे, अगर इंग्लिश में अगर एग्जाम देने में जा रहे हो अंग्रेजी के क्वेश्चन से, तो in case of small accounts an account is opened based on. तो बेस्ड ऑन यानी किस बेस पे खाते खोले जाते हैं, जो लघु खाते होते हैं यानी जिनकी आधार वगैरह नहीं बने होते हैं, जिनके आइडेंटिटी नहीं होती है, तो वो लघु खाते खोले जाते हैं। बैंक के प्राधिकृत या नामित अधिकारी की उपस्थिति में ग्राहक द्वारा स्वघोषणा पत्र के मामले में, यानी लेकर, यानी self declaration by the customer in the presence of a designed officer of the bank, यानी बैंक का कोई भी कर्मचारी हो उसकी उपस्थिति में ग्राहक द्वारा एक स्वघोषणा पत्र बनवाकर खाता खोला जाता है, लघु खाता। आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा डी नंबर, कि बैंक के प्राधिकृत या नामित अधिकारी की उपस्थिति में ग्राहक द्वारा स्वघोषणा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जिनके पास आधिकारिक रूप से वैध कोई दस्तावेज ना हो ऐसे व्यक्ति बैंकों में इस प्रकार के लघु खाते खोल सकते हैं जिनमें किसी भी समय शेष, यहाँ पे राशि है पूछ रहा है, से अधिक ना हो। तो जो लघु खाते खोले जाते हैं उनकी लिमिटेशन होती है कि लघु खाते जो होंगे उनके कितनी धनराशि उस खाते में होनी चाहिए, मैक्सिमम अधिकतम, उससे ज़्यादा ना होनी चाहिए। अंग्रेजी में क्वेश्चन आपका रहेगा, those person who do not have any of the officially valid documents can open small accounts with banks where balance in the account not be more than at any point of time. तो जो लघु खाते की समय शेष सीमा होती है अकाउंट की बैलेंस की, वो होती है ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर पचास हज़ार रुपये, जो कि पचास हज़ार रुपये से अधिक लघु खातों में बैलेंस नहीं होना चाहिए, वही लघु खाते वैध होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, केवाईसी प्रयोजनों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा दस्तावेज आधिकारिक रूप से एक दस्तावेज नहीं है? Which one of the following documents is not an officially valid documents for KYC purpose. तो जो केवाईसी पर्पज के लिए आप मेन डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो वैध होते हैं, तो वो डॉक्यूमेंट्स आपके क्या होते हैं, लेकिन इसमें पूछ रहा है कि कौन सा डॉक्यूमेंट्स वैध दस्तावेज नहीं है, जो कि ये आपके क्वेश्चन में ये ऑप्शन के रूप में दिया है, आधार संख्या, पैन, मतदाता पहचान पत्र, राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर पत्र। तो जो वैध दस्तावेज जो नहीं होता है वो एक प्रकार से केवाईसी प्रयोजन के लिए नहीं होता है, राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर। ठीक है, राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर एक वैध दस्तावेज नहीं माना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि स्वयं सहायता समूह, जिसको एस एच जी बोलते हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप का खाता खोलने के लिए स्वयं सहायता समूह के का केवाईसी सत्यापन आवश्यक है। यहाँ पे के के जगह बाद में ब्लैंक जगह है का, के का। For opening an account of a self help group S H G का KYC verification of the S H G is required. S H G का फॉर्म खोला जाता है, खाता खोला जाता है स्वयं सहायता समूह का, तो उनमें कह रहा है उनकी केवाईसी किन की आवश्यक है और किन की नहीं है। तो यहाँ पे क्वेश्चन के जो ऑप्शन दिए हैं, केवल पदाधिकारी, सभी सदस्य, कम से कम आधे सदस्य, सभी पदाधिकारियों और कम से कम एक तिहाई शेष सदस्य। तो स्वयं सहायता समूह का जब खाता खोला जाता है तो उनमें से केवाईसी होती है सिर्फ पदाधिकारियों की, पदाधिकारियों की केवाईसी ओनली होती है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा, केवल पदाधिकारियों, ठीक है, ओनली द ऑफिस बियरर्स। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्याज दर ब्लैंक स्थान है के रूप में व्यक्त की जाती है। ये पूछ रहा है कि ब्याज दर किसके रूप में व्यक्त की जाती है। Rate of interest is expresses. तो जो ब्याज दर होती है वो आपको भी पता होगा, तो ब्याज दर किसके होती है, मूलधन का जो प्रतिशत होता है उससे ब्याज बनती है, मूलधन के प्रतिशत, ए परसेंटेज ऑफ प्रिंसिपल, जो मूलधन होता है उसके प्रतिशत से ही ब्याज बनाई जाती है। ऑप्शन आपका ए नंबर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैंक ए ने एक चार दो हजार, ये कोई भी सन मान लीजिए, को पच्चीस हजार रुपए की राशि मंजूर और संवितरित की, वह तिमाही आधार पर खाते पर नौ प्रतिशत ब्याज प्रभारित करता है। तीस छः को खाते में प्रभारित की जाने वाली ब्याज की राशि होगी। Bank A sanctioned and disbursed a sum of rate twenty five thousand on one February. It यहाँ पे, अ, वन फोर होगा, sorry one April. It charges nine percent interest of the on the account on quarterly basis. The amount of interest to be charge in the account on thirteen June would be. ठीक है, तो जो ब्याज होगी आपकी यहाँ पे एक चार को दी गई है और तीस छः को प्रभावित की जाती है। तो यहाँ से अगर हम देखते हैं तो कुल मिला के तीन महीने हो जाते हैं, ठीक है, तीन महीने हो जाते हैं, तीन महीने यहाँ से हो जाते हैं। तो अब तिमाही पर जो नौ परसेंट ब्याज लग रही है, तो आप अगर कैलकुलेशन यहाँ से करेंगे ऐसे करके पच्चीस हज़ार का नौ प्रतिशत आपका कितना होगा, इस तरह करके आप जो है कैलकुलेट जैसे करेंगे ऐसे करके, ऐसे अगर आप कैलकुलेशन करेंगे तो टोटल आएगा बाईस सौ पचास रुपये, ठीक है। बाईस सौ पचास रुपये आपका क्या होगा, इंटरेस्ट होगा, जो कि ऑप्शन ए में है बाईस सौ पचास रुपये। सही आंसर आपका होगा बाईस सौ पचास रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी बैंक के लिए ऋण एवं अग्रिम, यहाँ पे ऑप्शन पूछ, क्वेश्चन का आंसर पूछ रहा है, होती या होते हैं। Loans and advances for banks are, जो बैंक की ऋण या अग्रिम जो भी जमा होती हैं, आपको पता होगा कि जो भी लोन्स वगैरह होते हैं, पॉलिसी होती है, उनको क्या बोलते हैं, लाइबिलिटीज बोलते हैं। क्या बोलते हैं, लाइबिलिटीज। ऑप्शन नंबर ए में है, जिसको हिंदी में बोलते हैं देयताएं। लाइबिलिटीज होती हैं जो loans and advance for a banks are liabilities, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केसीसी का पूर्ण रूप है। केसीसी मीन्स, तो केसीसी का पूर्ण रूप क्या होता है, किसान कैश कार्ड होता है, किसान कैश कार्ड्स होता है, किसान कस्टमर कार्ड होता है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो किसान यहाँ पे, सॉरी दोस्तों, ऑप्शन बी में है किसान कस्टमर कार्ड, ये बाय मिस्टेक टाइपिंग में हो गया, किसान कस्टमर कार्ड यहाँ पे करेंगे तो किसान कस्टमर कार्ड हो गया, ठीक है। तो जो केसीसी का पूर्ण रूप होता है वो क्या होता है, किसान, केसीसी का पूर्ण रूप क्या होता है, किसान क्रेडिट कार्ड। आपको इसमें नहीं दिख रहा है किसान क्रेडिट कार्ड, जो कि ऑप्शन में है डी में, कि उपर्युक्त में से कोई नहीं, यही आपका सही होगा किसान क्रेडिट कार्ड, जो कि इन ऑप्शन में से नहीं है, ठीक है। तो इस सीरीज का जो लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से व्यक्ति किसान क्रेडिट कार्ड सुविधा के लिए पात्र नहीं है, which are the following persons are not eligible for Kisan credit card facilities. कौन से व्यक्ति हैं जो किसान क्रेडिट कार्ड सुविधा के लिए पात्र नहीं है? तो जो किसान क्रेडिट कार्ड होता है वो मौखिक या लिखित पट्टेदार ओरल लीजेस के लिए भी होता है, काश्तकार के लिए होता है जो टेनेंट फार्मर होते हैं, और जो शेयर क्रॉपर्स होते हैं, बटाईदार होते हैं, उनके लिए भी होता है। लेकिन जो कारपोरेट फार्मर्स होते हैं उनके लिए नहीं होता है किसान क्रेडिट कार्ड, क्योंकि रूल्स के अकॉर्डिंग है Kisan credit card oral leases, tenant farmers, share croppers और भी हैं, उनके लिए होता है, लेकिन कारपोरेट किसान के लिए नहीं होता। इसलिए नहीं का यहाँ पे पूछ रहा है, तो ये पात्र नहीं होंगे। ऑप्शन नंबर सी जो कि आपका सही आंसर के रूप में माना जाएगा, थर्टी थ्री क्वेश्चंस का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, किसान कारपोरेट फार्मर्स। क्वेश्चन है, कृषक कृषक क्लब यहाँ पे ब्लैंक स्थान है द्वारा गठित बुनियादी स्तर वाली अनौपचारिक मंच होते हैं। तो farmers clubs are informal forums at grass organised by, यहाँ पे किसके माध्यम से जो कृषक क्लब बनाए जाते हैं वो आपको बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन है जिला स्तर के प्राधिकारियों यानी डिस्ट्रिक्ट लेवल अथॉरिटीज, क्षेत्र के समृद्ध कृषकों यानी affluent farmer in the area, बैंकों की ग्रामीण शाखाओं यानी रूरल ब्रांचेज ऑफ बैंक, कारोबार संपर्कियों मतलब बिजनेस करस्पॉन्डेंट। तो जो कृषक क्लब होते हैं वो किस के द्वारा गठित बुनियादी स्तर वाली अनौपचारिक मंच होते हैं आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन होगा आपका सी नंबर में होगा, बैंकों की ग्रामीण शाखाओं में। बैंकों की ग्रामीण शाखाओं द्वारा गठित बुनियादी स्तर वाली अनौपचारिक मंच होते हैं कृषक क्लब। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि किसी ग्राहक शिकायत के समाधान के लिए पहली आवश्यकता है, तो ये ब्लैंक जगह है। तो ग्राहक की जब शिकायत होती है तो उस समय पहली आवश्यकता क्या होनी चाहिए? The first requirement for the resolution of a customer complaint is. तो किसी ग्राहक समाधान की शिकायत समाधान के लिए पहली आवश्यकता क्या है? ऑप्शन आपके सामने रहेंगे, ग्राहक को खुश करना, डिलाइट द कस्टमर, शिकायत को समझना, टू अंडरस्टैंड द कंप्लेंट, नियंत्रण अधिकारी को शिकायत रिपोर्ट करना, to report the complaint to the controlling, ग्राहक के साथ बातचीत करना। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आप देखकर अपने आप भी क्वेश्चन का जवाब दे सकते हैं। अगर आपको एक ग्राहक, एक एज ए मर्चेंट यानी दुकानदार या सी एस पी पॉइंट चलाने वाले हों या भी आप कोई भी दुकान चला रहे हो तो आपको इस चीज़ का अनुभव होगा कि ग्राहक को किस तरह हम कन्विंस करें। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा आपको पता भी होगा कि आंसर ये होगा, कौन सा होगा, बी नंबर में शिकायत को समझना ऑप्शन दिया है। तो जब ग्राहक की शिकायत होती है तो पहली आवश्यकता यही होती है कि उसकी शिकायत क्या है, उस शिकायत को पहले आप सॉल्व करेंगे, नहीं होगा तो नियंत्रण अधिकारी को शिकायत को रिपोर्ट करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस मामले में बैंक की कार्रवाई उचित थी? तो in which one of the following case the bank's action was proper. इन चार ऑप्शंस में से आपको बताना है। तो ये ऑप्शंस आपको इस क्वेश्चन का सही आंसर मैं डायरेक्ट बता रहा हूँ। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा कि श्री ए चाय की एक दुकान के पास अपने दोस्त श्री जेड के साथ श्री वाई जो कि ग्राहक सेवा केंद्र है से मिलते हैं और खाते में शेष जानना चाहते हैं। तो जो आ, तो जो ग्राहक सेवा केंद्र होते हैं उनके माध्यम से आप चाहें तो बैंक की जो खाते की शेष धनराशि है वो जान सकते हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का आपका सही आंसर होगा option number A. Shri A चाय की एक दुकान के पास अपने दोस्त श्री जेड के साथ श्री वाई ग्राहक सेवा केंद्र में मिलते हैं और खाते में शेष जानना चाहते हैं, यानी mister A meets mister Y customer service point जो चलाते हैं, along with his friend mister Z near a tea stall and want to know the balance. Mister Y calls out the balance reading from his handheld device. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। ये क्वेश्चन है, ग्राहकों का वित्तीय शिक्षण बैंकों के लिए उपयोगी होता है क्योंकि इसकी परिणति में होती है। तो इसकी परिणति किसमें होती है? Financial education of customers is useful to the bank banks as it result in better. यहाँ पे ब्लैंक स्थान है तो ऑप्शन इनमें से है, आप सभी को बताना है। ऑप्शन है, ग्राहकों में आस्ति और देयता दोनों उत्पादों की बेहतर समझ होनी चाहिए, understanding among customer of both assets and liability product. ग्राहकों में बैंकों के समक्ष आने वाली बाधाओं की बेहतर अनुभूति, realisation among customer of the constraint faced by banks. ग्राहकों में आस्ति उत्पादों की बेहतर समझ यानी understanding among customer of asset product. ग्राहकों में जोखिमों की बेहतर समझ, understanding among customers of risk. तो इस क्वेश्चन का जो, जो सही आंसर होगा क्या होगा, क्वेश्चन का सही आंसर आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा यही होगा कि ग्राहकों में आस्ति और देयता दोनों उत्पादों की बेहतर समझ, यही जो है इसकी परिणति में होती है। ऑप्शन आपका ए नंबर सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार्ज कार्ड के समान होता है। तो charge card, a charge card is similar to a. तो चार्ज कार्ड किसके समान होता है? पिछले क्वेश्चन में मैंने बताया था ऑप्शन आपको, मूल संचित card, prepaid card, credit card, debit card. तो जो चार्ज कार्ड होता है वो क्रेडिट कार्ड होता है। इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी होगा क्रेडिट कार्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कारोबार संपर्कियों के पास मौजूद सूक्ष्म एटीएम निम्नलिखित में से किस प्रकार के लेन देनों में सहायता करता है? Which of the following types of transaction are supported by micro ATMs with BC. तो जो कारोबार संपर्की होते हैं, जो बीसी होते हैं, बिजनेस करस्पॉन्डेंट होते हैं, उनके माध्यम से जो कार होता है वो होता है, क्या होता है? ऑप्शन आपके सामने है। पहले ऑप्शन में कह रहा है जमा, आहरण, निधि अंतरण और शेष की जानकारी, deposit, withdrawal, fund transfer and balance inquiry, जमा, निधि अंतरण, लॉकरों और शेष की जानकारी, यानी deposit, fund transfer, lockers and balance inquiry, जमा, आहरण, निधि अंतरण और ऋण की जानकारी, deposits, withdrawal, fund transfer and loan inquiry, जमा, उधार देना, निधि अंतरण और शेष की जानकारी। तो आप सभी को पता होगा कि जो बीसी होते हैं वो क्या कर सकते हैं, जमा, आहरण, निधि अंतरण और शेष की जानकारी, ये चीज़ें कर सकते हैं। तो ऑप्शन आपका ए नंबर है, जमा, आहरण, निधि अंतरण और शेष की जानकारी। ऑप्शन नंबर ए आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एटीएम का पूर्ण रूप है। जो एटीएम होता है, एटीएम मीन्स क्या होता है, आप सभी ने नाम सुना होगा एटीएम, जिसमें आप लेन देन करते हैं, यानी बैंक से जो पैसा निकालते हैं एटीएम आपके पास, उसका फुल फॉर्म क्या होता है। ऑप्शन ए में कह रहा है automated time machine, automated teller machine, any teller machine, all teller machine. तो जो एटीएम कार्ड होता है उसका फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। आप सभी का ये ऑप्शन जो दिख रहा है बी नंबर, यही होगा ऑटोमेटेड टेलर मशीन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एटीएम जहां कोई अन्य पार्टी एटीएम मशीन की मालिक है और किराए या बिलों के भुगतान सहित एटीएम मशीनों का संचालन करती है तथा एक बैंक नेटवर्क प्रणाली के साथ कनेक्टिविटी और नकदी प्रवाह करता है, उसे एटीएम कहा जाता है। तो कौन सा एटीएम कहा जाता है? ATM where a third party owns a operates the ATM machine including payments of rent bills etc and a bank provide the connectivity with a network system and that the cash are called as the। यहाँ पे क्या कहलाएगा, जो एटीएम जहाँ कोई अन्य पार्टी एटीएम मशीन की मालिक है तो उसको हम क्या कहते हैं, और किराया बिलों के भुगतान सहित एटीएम मशीन का संचालन कौन करती है, एटीएम मशीन की जो मालिक होती है, तो इसको हम कहते हैं एक प्रकार से आउटसोर्स। ये आउटसोर्स पर है, ऑप्शन आपका बी नंबर सही होगा, आउटसोर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई ग्राहक नाराज हो तो उसे उससे निपटने का सबसे अच्छा तरीका है। If a customer is annoyed the best way to deal with him या हिज इज. तो जो यदि कोई ग्राहक अगर नाराज हो तो आप अगर एक कस्टमर, एक दुकानदार हैं तो आप सभी को पता होगा कि उससे निपटने का सबसे अच्छा तरीका क्या हो सकता है कि उसे खुश करने के लिए मुफ्त की आप पेशकश करेंगे, यानी फ्री में आप उसको कुछ देंगे। To offer freebies to please his या हर, उससे उदारतापूर्वक माफ़ी मांगना, यानी आप उससे माफ़ी मांगेंगे। To apologise to apologise to him या हर प्रोफ्यूजली, उसे विनम्रता और अनुमोदन के साथ शांत करना। टू काम हिम या her with politeness and approval, उससे यह बताना है कि सबसे अच्छी कार्रवाई की गई थी। टू टेल हिम या her that the best action has been taken, तो उसे खुश करने के लिए मुफ्त की पेशकश करना ये हो नहीं सकता। उससे उदारतापूर्वक माफ़ी करना ये भी नहीं। उसे विनम्रता और अनुमोदन के साथ शांत करना ये हो सकता है कि नहीं, ये ऑप्शन आपको बताना है। तो क्या होगा, उसे विनम्रता और अनुमोदन के साथ आपको शांत करना होगा, उससे पूछना होगा कि क्या है आपकी समस्या, तभी कस्टमर आपका जो ग्राहक नाराज हो तो उससे निपट सकते हैं आप। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलते हैं।
ला नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कभी भी कहीं भी, आपने इस नाम को सुना होगा, कभी भी कहीं भी बैंकिंग निम्नलिखित में से किस प्रौद्योगिकी से संबद्ध है? Which one of the following, which one of the technologies is associated with any time anywhere banking? तो जो कभी भी कहीं भी बैंकिंग किसमें से, कौन सी प्रौद्योगिकी पर आधारित है, आपको बताना है। विदेशी बैंकिंग नेटवर्क यानी फॉरेन बैंकिंग नेटवर्क, निजी बैंकिंग नेटवर्क यानी प्राइवेट बैंकिंग नेटवर्क, प्रणाली बैंकिंग स्थान system banking space, core banking समाधान यानी कोर बैंकिंग सॉल्यूशन। तो कभी भी कहीं भी का मतलब होता है ये, ये एक प्रकार से कोर बैंकिंग समाधान पर आधारित है, यानी कोर बैंकिंग सिस्टम पर, सॉल्यूशन पर आधारित है ये प्रौद्योगिकी, ठीक है। तो ये था आपका डी नंबर का आंसर इस क्वेश्चन का, ठीक है।
क्वेश्चन है क्वेश्चन है दोस्तों, एक हैंडहेल्ड डिवाइस आमतौर पर यहाँ पे ब्लैंक स्थान है, ग्राहकों के फिंगरप्रिंट भंडारित कर सकता है।
तो दोस्तों
तो जो एच डी एच एच डिवाइस होती है, हैंडहेल्ड डिवाइस होती है, वो कह रहा है कि आमतौर पर कितने ग्राहकों के फिंगर भंडारित कर सकता है। यही क्वेश्चन आपको अंग्रेजी में इस तरह मिलेगा कि a hand held device can typically store fingerprints of customers. तो जो हैंड हेल्ड डिवाइस होती है उनमें से डाटा स्टोर करने की कैपेसिटी होती है हंड्रेड की। ये आपका बी नंबर में है हंड्रेड, आपका यही होगा हंड्रेड नंबर का ऑप्शन बी नंबर हंड्रेड, यही आपका सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ग्राहक सेवा केंद्र। यहाँ पे जगह छूटी है, एक प्रकार से पूछ रहा है कि ग्राहक सेवा केंद्र क्या होते हैं। The customer service points are, तो जो सी एस पी होते हैं वो क्या होते हैं। ऑप्शन आपको दिया है, बैंक द्वारा बैंक के एजेंट के रूप में नियुक्त किए जाते हैं और कारोबार प्रतिनिधि के अधीन काम करते हैं। जो बीसी होते हैं वो कारोबार प्रतिनिधि के अधीन कार्य नहीं करते हैं। बैंक द्वारा कारोबार प्रतिनिधि के एजेंट के रूप में कार्य करने के लिए चयनित किए जाते हैं, ठीक है, यानी selected by the bank to work as agent of the business correspondent. कारोबार प्रतिनिधि द्वारा बैंक के एजेंट के रूप में कार्य करने के लिए चयनित किए जाते हैं। Selected by the bank correspondent to work as the bank agent, bank agent के लिए कारोबार प्रतिनिधि द्वारा अपने एजेंट के रूप में नियुक्त किए जाते हैं। तो जो बीसी होते हैं वो उनका कार्य क्या होता है, बीसी जो होते हैं वो बैंक द्वारा वो एक प्रकार से कारोबार प्रतिनिधि, जिसको फुल फॉर्म होता है बीसी का बिजनेस करस्पॉन्डेंट, यानी कारोबार प्रतिनिधि। तो कारोबार प्रतिनिधि के रूप में कार्य करने के लिए चयनित किए जाते हैं, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन बी नंबर सही होगा, बैंक द्वारा कारोबार प्रतिनिधि के एजेंट के रूप में कार्य करने के लिए चयनित किए जाते हैं, selected by the bank to work as the agent of the business correspondent, ठीक है। ये ऑप्शन आपका सी नंबर सही होगा, ग्राहक सेवा केंद्र का, ठीक है। ग्राहक सेवा केंद्र का कार्य यही होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि PMJDY के अधीन प्रदान की जाने वाली ओवरड्राफ्ट सुविधा की अधिकतम अवधि निम्नलिखित में से कौन सी है? The maximum period for which overdraft is allowed PMJDY। तो जो PMJDY होता है यानी प्रधानमंत्री जनधन योजना, उसके अधीन अगर प्रदान की जाने वाली ओवरड्राफ्ट की जो सुविधा होती है उसके लिए अधिकतम अवधि जो होती है क्या होती है, इस क्वेश्चन में पूछ रहा है। यहाँ पे ऑप्शन है ट्वेल्व मंथ, बारह महीने, चौबीस महीने, छत्तीस महीने, अड़तालीस महीने। तो जो PMJDY के लिए ओवरड्राफ्ट की सुविधा की अधिकतम अवधि होती है वो होती है आपकी छत्तीस मंथ। ऑप्शन नंबर जो कि सी में है छत्तीस मंथ, ठीक है, यही आपका सही होगा छत्तीस मंथ। क्वेश्चन है अगला, SSA का पूर्ण रूप है, SSA stands for. तो जो SSA होता है उसका पूर्ण रूप क्या होता है? ऑप्शन है service sub area, service sub area, sub service authority, service sub authority, sub service area. तो SSA का पूर्ण रूप क्या होता है? आपको पिछले क्वेश्चन में मैंने बताया था, रिपीट करवाया था कि SSA का फुल फॉर्म होता है sub service area. Option number D आपका है सब सर्विस एरिया, यही सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन किसी बैंक के मूल कार्यों का वर्णन करता है? मूल कार्यों का वर्णन करता है। Which one of the following statement describe the basic functions of a bank? तो बैंक का जो मूल कार्य होता है वो क्या होता है? ऑप्शन है धन उधार देना और उसे वसूल करने के लिए वसूली एजेंटों को नियुक्त करना, to lend money and the appoint recovery agent to recover it, जमा राशियों के रूप में धन स्वीकार करना और उसे कारोबारी उद्देश्यों के लिए उधार देना, कर भुगतान स्वीकार करना तथा उसे सरकार को विप्रेषित करना, to accept tax payment and to remit to it to the government, ग्राहकों की ओर से धन विप्रेषित करना और मांग ड्राफ्ट जारी करना, to remit money on behalf of customer and to issue demand draft. तो जो बैंक का कार्य होता है वो होता है कि जमा राशियों के रूप में धन स्वीकार करना और उसे कारोबारी कारोबारी उद्देश्यों के लिए उधार देना, यानी जो बिजनेस वाले होते हैं उनको लोन देना और एक्सेप्ट मनी धन स्वीकार करना, ये कार्य होता है किसका? बैंक का मूल कार्य होता है बैंक का, ठीक है। तो ये आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा बी नंबर, यही आपका सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तात्कालिक भुगतान सेवा उपलब्ध है। तात्कालिक भुगतान सेवा उपलब्ध है जिसको बोलते हैं IMPS, immediate payment service is available. तो जो तात्कालिक भुगतान सेवा होता है उसका फुल फॉर्म होता है इमीडिएट पेमेंट सर्विस, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं IMPS।
तो जो आईएमपीएस होता है वो कह रहा है कि आ, कितने समय के लिए उपलब्ध होता है। ऑप्शन है सभी कार्य दिवसों को 24 घंटे के लिए, for 24 hours on all working days, हमेशा रविवार को छोड़कर 24 घंटे के लिए सभी कार्य दिवस। तो जो आईएमपीएस होता है, आईएमपीएस आपको बताना चाहूँगा कि इमीडिएट पेमेंट सर्विस जो होती है वो ऑल टाइम के लिए होती है, यानी हमेशा चालू रहती है, कभी भी आप उसका यूज कर सकते हैं आईएमपीएस का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बैंकों में बचत बैंक जमा खातों की एक महत्वपूर्ण विशेषता है? Which of the following is an important feature of a saving bank deposits account in banks? तो जो बैंक खातों की एक महत्वपूर्ण विशेषता है क्या होती है? ऑप्शन है जमा करने की सुविधा, जरूरत पड़ने पर आहरण की सुविधा, easy to withdrawal in time of need, नामांकन सुविधा, नॉमिनेशन फैसिलिटी और उपर्युक्त सभी। तो जो बैंक में कार्य होते हैं वो होते हैं जमा करने की सुविधा होती है बैंक में, ज़रूरत पड़ने पर धन निकालने की भी सहूलियत होती है और नामांकन की सुविधा भी होती है, यानी नॉमिनेशन, नॉमिनी भी अगर करवाना हो तो बैंक में ही हो। ये सारे क्वेश्चन आप, ये सारे विकल्प आपके सही हैं, इसलिए आपका ये डी नंबर सही होगा, उपर्युक्त सभी, ठीक है। नेक्स्ट है, चालू खाते और बचत खाते के नाम से जाने जाते हैं। Current accounts and saving accounts are also known as. तो जो चालू खाते और बचत खाते हैं वो और किस नाम से जाने जाते हैं, ये आपका क्वेश्चन में पूछ रहा है। ऑप्शन है मियादी जमा यानी फिक्स डिपॉजिट, मांग जमा यानी डिमांड डिपॉजिट, सावधि जमा यानी टर्म डिपॉजिट, उपर्युक्त सभी। तो चालू खाते और बचत खाते जो होते हैं वो होते हैं क्या? चालू खाते और बचत खाते एक प्रकार के होते हैं मांग जमा, ठीक है, मांग जमा चालू खाते और बचत खाते होते हैं। ऑप्शन है, अगला क्वेश्चन है, बैंकिंग लेन देन में ग्राहक की पहचान सामान्यतया उसके या उसकी से की जाती है। In banking transaction a customer is generally recognise by his या हर। तो जो बैंकिंग लेन देन होता है, आप कभी बैंक गए हो पैसे निकालने तो आपने देखा होगा कि बैंकों में क्या जरूरी मांगते हैं, यानी अगर आपने बैंक में साइन गड़बड़ कर दी, कुछ मिस्टेक कर दी, तो बैंक वाले कहते हैं कि ये आपकी साइन नहीं है। फोटो आपकी देखते हैं, लिखावट, आवाज़, इस लिखावट, आवाज़, फोटो इनसे मतलब नहीं होता, लेकिन बैंक के पास जो रिकॉर्ड मौजूद होता है हस्ताक्षर का, वही आपका सबसे पहले चेक होता है बैंकिंग लेन देन में, ठीक है। इसीलिए आपका ये ए नंबर का सही होगा, बैंक के पास रिकॉर्ड में हस्ताक्षर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि आपके ग्राहक ने तिमाही चक्रवृद्धि ब्याज जो, जो पुनर्निवेशित किया जाता है के साथ सात परसेंट प्रतिशत सात परसेंट प्रतिवर्ष की दर पर दो वर्ष के लिए पचास हजार रुपए जमा किए, यानी तिमाही तीन महीने के लिए तिमाही चक्रवृद्धि ब्याज जो ये है दो साल के लिए, ठीक है। तो इस जमा की परिपक्वता राशि क्या होगी? Your customer has deposited rate fifty thousand for years at seven percent annum with quarterly compounded interest which is Reinvested in the account. The maturity amount of this deposit is क्या होगी मैच्योरिटी। तो यहाँ पे मैच्योरिटी क्या होगी, अगर पचास हज़ार रुपये सात परसेंट की दर से दे रहा है तो आपका एक साल का होगा पैंतीस सौ रुपये, वही दो साल के लिए है तो पैंतीस दूनी सत्तर यानी सात हज़ार रुपये ये आपका अलग से लगेगा, प्लस पचास हज़ार ये होके कुल मिला के आपका क्या हो जाएगा सत्तावन हज़ार। तो सत्तावन हज़ार आपका जो ऑप्शन ए नंबर में है यही सही होगा, जो आपकी परिपक्वता राशि टोटल होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों इस सीरीज का, आ, बीमा की प्राथमिक श्रेणियां यहाँ पे ब्लैंक स्थान है और हैं। Primary categories of insurance are and. तो जो बीमा की प्राथमिक श्रेणियां हैं वो क्या होती हैं? तो बीमा की जो प्राथमिक श्रेणी, एक तो लाइफ इंश्योरेंस होता है, हैं, और दूसरा क्या होता है, एक हेल्थ होता है और वाहन का भी होता है, लेकिन प्राथमिक जो होता है वो होता है जीवन और स्वास्थ्य। जीवन पहला होता है और स्वास्थ्य ये प्राइमरी इंश्योरेंस, ठीक है। तो ये था आप सभी के लिए iibf के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों का संकलन। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों अगर आप कंपटीशन की तैयारी करना चाहते हैं और अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो हमारा न्यू चैनल जो कि I I C T, I I C T online class नाम से, ऑनलाइन क्लास नाम से जो कि हमारा चैनल है, इस चैनल को आप सभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल में हम आप सभी के लिए जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए अच्छे, आ, मटेरियल्स प्रोवाइड करते हैं आप सभी के लिए। तो आप सभी को मैं कहना चाहूँगा कि ये चैनल हमारा आप ज़रूर सब्सक्राइब करें या अपने भाई को सब्सक्राइब करें। आप जो भी फ्रेंड्स मित्र हों इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करवाएं। आप सभी से गुजारिश है, क्योंकि आप सभी के प्यार सपोर्ट की बहुत आवश्यकता होती है इन सब चीज़ों में। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, निम्नलिखित में से किसने बैंकिंग संस्कृति को अत्यधिक परिवर्तित कर दिया है, कर दिया है। यही क्वेश्चन आपको अंग्रेजी में इस तरह मिलेगा, which one of the following has hugely change the banking culture. तो बैंकिंग संस्कृति को जिसने बदल दिया है, किसने बदल दिया है, वो आपको इन चार ऑप्शंस के अकॉर्डिंग देना है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है बैंकों को उपलब्ध अधिक परिचला, परिचालनात्मक स्वतंत्रता, यानी more operational freedom available with banks. देश के दूर दराज वाले स्थानों तक बैंकिंग का प्रसार फैलाव, spread of banking to the remote corners of country. सुदृढ़ बैंकों का कमजोर बैंकों के साथ विलयन, merger of the strong bank with the weak bank. Next option है लास्ट, बैंक, बैंकिंग में प्रौद्योगिकी की बढ़ते उपयोग और अंगीकरण, यानी increased use and adoption of technology in banking. तो ये चार ऑप्शन में से आपका सही ऑप्शन जो होगा इस क्वेश्चन का वो होगा बी नंबर, देश के दूर दराज वाले स्थानों तक बैंकिंग का प्रसार फैलाव, ये आपका सही आंसर होगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भुगतान बैंक सकता है, भुगतान bank a payment bank can. तो एक जो पेमेंट बैंक होता है वो क्या कर सकता है, यहाँ पे आपको ऑप्शन में समझ में आएगा कि पेमेंट बैंक क्या कर सकता है। ऑप्शन है जमा राशि स्वीकार नहीं कर सकता, यानी कैन नॉट एक्सेप्ट डिपॉजिट्स, केवल बचत बैंक खाते में जमा राशि स्वीकार कर सकता है, यानी can accept deposit in saving bank account only, केवल बचत बैंक खाते और चालू खाते में रा, जमा राशि स्वीकार कर, यानी can accept deposit in a saving bank account and current account only, किसी भी प्रकार की किंतु प्रति ग्राहक एक लाख रुपए से अनधिक की जमा राशि स्वीकार कर, यानी can accept any type of deposit but not exceeding of rate one lakh per customer. तो जो भुगतान बैंक होता है दोस्तों, मैं आप सभी को बता रहा हूँ कि जो भुगतान बैंक होता है वो एक लाख रुपए से अधिक की धनराशि जमा नहीं कर सकता है। आपका ऑप्शन डी में मेंशन है, ये आपका ऑप्शन डी नंबर सही होगा। किसी भी प्रकार की किंतु प्रति ग्राहक एक लाख रुपए से अधिक की जमा राशि स्वीकार कर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जहां ग्राहक द्वारा प्रस्तुत आधिकारिक रूप से वैध दस्तावेजों में अद्यतन पता यानी एड्रेस जिसको कहते हैं वैलिड अद्यतन पता ग्राहक को की अवधि के भीतर वर्तमान पते सहित आधिकारिक रूप से वैध कोई दस्तावेज प्रस्तुत करना आवश्यक होता है। Where the officially valid documents furnished by the customer does not have updated updated address, the customer is required to submit any one of the officially valid documents with current address within time. कितने टाइम तक, यहाँ पे आपको बताना है कि अगर ग्राहक के पास कोई वैध दस्तावेज ना हो तो उसको बैंक में कितने दिन तक देना होता है, यानी अगर उसके खाते में ना लगा हो। तो इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन है, यहाँ पे ऑप्शन दिया है सिक्सटी डेज, साठ दिन, पैंतालीस दिन और तीन माह, एक माह। तो बैंक की जो मैक्सिमम अवधि होती है, जो वैलिडिटी होती है आपको देने के लिए, वो होती है एक माह। एक माह के भीतर अगर आपके अकाउंट में जो अद्यतन पता ना हो तो उसको सही करने के लिए आप एक माह के भीतर अपना डॉक्यूमेंट्स दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसान क्रेडिट कार्ड के अंतर्गत एक लाख एक लाख रुपए के फसल ऋण के लिए प्राप्त की जाने वाली प्रतिभूति को प्रतिभूति होती है। तो प्रतिभूति क्या होती है, अंग्रेजी में क्वेश्चन आपको मिलेगा, security obtained for a crop loan of one lakh under Kisan credit card is. तो जो एक लाख रुपए की किसान क्रेडिट कार्ड की जो प्रतिभूति होती है वो होती है ऑप्शन ए है अन्य पक्ष गारंटी यानी थर्ड पार्टी गारंटी, भूमि का बंधक, मॉर्टेज ऑफ लैंड, फसलों का दृष्टिबंधक यानी
हाइपोथिकेशन ऑफ क्रॉप्स, उपर्युक्त सभी एक साथ। तो, तो किसान क्रेडिट कार्ड का जो एक लाख रुपए का फसल ऋण के लिए प्राप्त की जाने वाली प्रतिभूति होती है वो होती है भूमि का बंधक। भूमि आपकी जब बंधक में हो जाती है तो आपको लोन मिल जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बैंक स्टाफ द्वारा अपने उधारकर्ताओं के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा समर्थनकारी उपाय करने की अपेक्षा नहीं की जाती? Which one of the following supportive measure are not expected to the bank taken to taken by the bank staff in respect of their borrowers? यानी अपने जो, जो बैंक होता है उसके द्वारा अपने उधारकर्ताओं के संबंध में कौन सा कथन कह रहा है कि समर्थनकारी उपाय करने की अपेक्षा नहीं की जाती। यानी किसी भी उधारकर्ता के प्रति जो समर्थनकारी उपाय करने की अपेक्षा नहीं की जाती। ऑप्शन है प्रसंस्करण एजेंसियों के साथ तालमेल सुगम बनाना, facilities tie up with processing agencies, उनके उत्पादों के विपणन के लिए बहुत बेहतरीन तरीके के संबंध में मार्गदर्शन प्रदान करना, providing guidance for the best way of marketing their products, निजी स्रोतों से ऋण सुविधाओं की व्यवस्था करना, यानी arranging for credit facilities from the private sources. ठीक है, निविष्टियों की आपूर्ति के लिए उपर्युक्त एजेंसियों के साथ संपर्क करना, यानी liaison with appropriate agencies for supply of inputs. तो बैंक जो अपने उधारकर्ताओं को समर्थनकारी उपाय करने की अपेक्षा नहीं करता तो वो क्या होता है, वो होगा निजी स्रोतों से ऋण सुविधाओं की व्यवस्था करना। यानी बैंक निजी स्रोतों से ऋण सुविधाओं की व्यवस्था नहीं कर सकता, नहीं करना चाहिए, ये जो है उपाय करने की अपेक्षा बैंक के द्वारा नहीं की जाती। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सूक्ष्म वित्त कार्यकलाप यहाँ पे ब्लैंक स्थान है को वित्तीय सेवाएँ प्रदान कर रहा है, यानी micro finance is extending financial services to. तो जो माइक्रो फाइनेंस सर्विस होती हैं, सूक्ष्म जो कार्यकलाप होते हैं, वो कौन सी सर्विस प्रदान कर रहा है, किसको प्रदान कर रहा है। ऑप्शन है ए में है निर्धनों या गरीबों यानी द पुअर, केवल किसानों को द फार्मर्स ओनली, केवल सामाजिक रूप से अपवर्जित लोगों यानी द दोस्त सोशली, यहाँ पे सोशली होगा, सॉरी सोशली एक्सक्लूडेड ओनली, केवल कृषि मजदूरों। तो जो सूक्ष्म कार्यकलाप होता है वो निर्धनों या गरीबों को सेवाएँ प्रदान कर रहा है। आपका option number A right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बीपीएल का पूर्ण रूप है। बीपीएल आपने नाम सुना होगा, राशन कार्ड में आपने बीपीएल और एपीएल का नाम सुना होगा। तो यहाँ पे वही पूछ रहा है बीपीएल का पूर्ण रूप क्या है। ऑप्शन में देखते हैं, बीपीएल का पूर्ण रूप बनाना प्लांटेशन लोन है, बैंक प्लान फॉर लेंडिंग है, बियॉन्ड पॉवर्टी लाइन है, बिलो पॉवर्टी लाइन है। तो बीपीएल का दोस्तों जो पूर्ण रूप होता है, फुल फॉर्म होता है, वो होता है below poverty line. Below poverty line आपका बीपीएल का पूर्ण रूप माना जाता है। ओके, ऑप्शन डी नंबर आपका सही होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है पीएमजेडीवाई के अधीन खाता धारकों को उपलब्ध होने वाली जीवन बीमा सुरक्षा की रकम कितनी है? What is the amount of line insurance cover available for to account holder under PMJDY? तो पीएमजेडीवाई के अधीन खाता धारकों को उपलब्ध होने वाली जो जीमा जीवन बीमा सुरक्षा की रकम होती है वो क्या होती है आपको बताना है। ऑप्शन में है एक लाख रुपए, अस्सी हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये, तीस हज़ार रुपये। तो यहाँ पे जो P P M J D Y के अधीन जो खाता धारकों को उपलब्ध होने वाली जो जीवन बीमा की राशि होती है वो क्या होती है दोस्तों? ऑप्शन ए में है एक लाख रुपए, यही आपका सही आंसर होगा एक लाख रुपए का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत दुर्घटना बीमा सुरक्षा सदस्य के यहाँ पे ब्लैंक स्थान है की आयु तक पहुँचने पर समाप्त हो जाएगी। तो जो P M J D Y, P M S B Y प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा के तहत जो दुर्घटना बीमा होती है वो उसमें पूछ रहा है कि कितनी एज तक रहेगी, उसके बाद ख़त्म हो जाएगी। तो ये ऑप्शन आप सभी को, ये क्वेश्चन इस तरह के बहुत सारे आते हैं। तो पी एम एस बी वाई या पी एम जे डी वाई, ठीक है, P M S B Y यानी प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, और एक होता है P M J D Y प्रधानमंत्री सुरक्षा जन धन योजना। ओके, तो प्रधानमंत्री जीवन बीमा योजना और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना अलग हो गए। तो प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत दुर्घटना बीमा के जो आयु होती है मैक्सिमम कितने तक चलेगी, वो चलती है सेवेंटी ईयर्स तक, इसके बाद आपकी ख़त्म हो जाएगी। यही ऑप्शन आपका राइट। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश में पीएमजेडीवाई की शुरुआत कब हुई? When was the PMJDY launched in the in the country in the country? तो जो इंडिया में पीएमजेडीवाई की शुरुआत हुई थी वो कब हुई थी, ये पूछ रहा है। तो पीएमजेडीवाई की शुरुआत इंडिया में कब हुई थी? 2010 में हुई थी, 11 में हुई थी, 14 में हुई थी, 12 में हुई थी। तो प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत 2014 में हुई थी। 2014 में प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत हुई थी। ठीक है, ये आपका राइट आंसर होगा 2014। इस सीरीज का क्वेश्चन है अगला लास्ट, प्रधानमंत्री जन धन योजना के अंतर्गत ओवरड्राफ्ट जिसको ओडी बोलते हैं सुविधा प्राप्त करने के लिए अधिकतम आयु सीमा है। मैंने इसके पहले आपको बताया है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, अब ये है जन धन योजना। तो जन धन योजना के लिए जो अधिकतम आयु सीमा होती है वो कितनी होती है, चलिए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन है sixty two years, fifty eight years, sixty five years, sixty years. तो जो जनधन योजना होता है उसके लिए जो ओडी की सुविधा प्राप्त करने के लिए मैक्सिमम एज होती है वो होती है आपकी sixty five years. Option C number में है sixty five years. Okay, card यहाँ पे जगह छूटी हुई है के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। तो डेबिट कार्ड किसके लिए इस्तेमाल किया जा सकता है? अगर आपके पास डेबिट कार्ड जिसको एटीएम कार्ड बोलते हैं अगर वो है तो आप सभी को पता भी होगा कि इसका इस्तेमाल क्या-क्या होता है। तो ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है कि एटीएम से नकदी निकालने, एटीएम से नकदी निकालने, और दूसरे नंबर बिक्री केंद्र डिवाइस के माध्यम से व्यापारी को भुगतान करने, ठीक है। नंबर तीन कह रहा है ऑनलाइन शॉपिंग का भुगतान करने। तो दोस्तों यहाँ पे जो डेबिट कार्ड का इस्तेमाल किया जाता है वो क्या किया जाता है, आप सभी को इस क्वेश्चन का आंसर देना है। तो डेबिट कार्ड के लिए जो इस्तेमाल किया जा सकता है, एटीएम से नकदी भी निकाली जाती है। ये तो आप सभी को पता भी होगा कि एटीएम से नकदी निकालने के लिए ही डेबिट कार्ड का यूज मुख्य रूप से किया जाता है। और दूसरा है बिक्री केंद्र डिवाइस के माध्यम से व्यापारिक भुगतान केंद्र करना, ठीक है, व्यापारी को भुगतान हम बिक्री केंद्र डिवाइस के माध्यम से कर सकते हैं। और लास्ट ऑप्शन है ऑनलाइन शॉपिंग का भुगतान करने। ऑनलाइन अगर आप शॉपिंग करते हैं तो वहाँ पर एटीएम का यूज भी किया जाता है, ये भी आपको पता है। तो यहाँ कुल मिला के डेबिट कार्ड का यूज ये जो ऑप्शन दिए हुए हैं तीनों ऑप्शन में किया जाता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन आपका दिख रहा है एक, दो और तीन, ये डी नंबर का ऑप्शन आपको सही होगा कि बिक्री के इन डिवाइसों पर भी किया जाता है, एटीएम पर भी नकदी निकालने के लिए और ऑनलाइन शॉपिंग का भुगतान करने के लिए भी डेबिट कार्ड का यूज किया जाता है, जिसको आप एटीएम भी बोलते हैं, डेबिट कार्ड, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। तो दोस्तों क्वेश्चन है आईएमपीएस का उपयोग करते हुए मोबाइल बैंकिंग के माध्यम से विप्रेषण करने के लिए विप्रेषक को प्राप्त करना होता है। तो आईएमपीएस अगर आपको करना है तो उसके माध्यम से क्या-क्या होना चाहिए, ये क्वेश्चन मैं आपको पूछ रहा है। आ, अंग्रेजी में यही क्वेश्चन मिलेंगे, for banking remittance through mobile banking using IMPS the remitter has to obtain. Remitter को क्या प्राप्त करना चाहिए, तो यहाँ पे ऑप्शन है मोबाइल मनी पहचान करता और mobile banking pin, mobile money identifier and mobile banking pin, केवल मोबाइल मनी पहचान करता, मोबाइल मनी आइडेंटिफायर ओनली, केवल mobile banking pin, mobile banking pin, केवल विशिष्ट ग्राहक पहचान करता, यूनिक कस्टमर आइडेंटिफायर ओनली। इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो आईएमपीएस का उपयोग करने के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। तो आईएमपीएस का अगर आप उपयोग करना चाहते हैं तो आपके पास होना चाहिए मोबाइल मनी पहचान करता, मोबाइल मनी पहचान करता होना चाहिए, जिसके माध्यम से आप आईएमपीएस कर सकते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही है, mobile money identifier only. Next question है दोस्तों, तुरंत भुगतान सेवा जिसको आईएमपीएस कहते हैं, यहाँ पे जगह छूटी है, के जरिए अंतर बैंक इलेक्ट्रॉनिक निधि अंतरण की सुविधा प्रदान करती है। ऑप्शन है mobile banking, internet banking, ATM हो, क्रेडिट कार्ड हो। तो आईएमपीएस का यूज किसके माध्यम से किया जाता है? इसके पहले भी हमने डेबिट कार्ड का यूज बताया, ये आईएमपीएस। तो आईएमपीएस से भुगतान अगर सेवा आपको चाहिए तो उसके लिए आपको क्या है कि
मोबाइल बैंकिंग होनी चाहिए, इंटरनेट बैंकिंग उनसे भी कर सकते हैं, एटीएम से भी कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड। तो दोस्तों आईएमपीएस का यूज आप मोबाइल बैंकिंग से कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग से कर सकते हैं। एटीएम और क्रेडिट कार्डों से आप आईएमपीएस का प्रयोग नहीं कर सकते। ये लेन देन करने के लिए होता है, यानी आप पैसा निकाल सकते हैं एटीएम से, क्रेडिट कार्ड से भी पैसा आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लेकिन आईएमपीएस का यूज क्रेडिट कार्ड में नहीं होता है। इसलिए आपका ऑप्शन नंबर एक और दो सही होगा, ए नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनियोजित बैठकों में ग्राहकों के साथ बातचीत या संवाद से, यहाँ पे जगह छूटी है, ग्राहक शिकायतों के अवसरों को कम करने में सहायता मिलती है। Interaction with customers at structured meets helps in reducing occasion of customer complaint complaints by, ठीक है। सुनियोजित बैठकों में ग्राहकों के साथ बातचीत या संवाद से ग्राहक शिकायतों के अवसरों को कम करने में सहायता मिलती है। ऑप्शन है, उनमें बैंकिंग सेवाओं की समझ में सुधार लाकर, improving understanding of banking services through among them, उनके साथ बेहतर सौहार्द बनाकर, building better rapport with them, उन्हें उदार आतिथ्य प्रदान करके, यानी extending generous hospitality to them. उपर्युक्त में से कोई नहीं, नन ऑफ द एबव। तो ये सुनियोजित बैठकों में अगर ग्राहकों से बातचीत के संवाद में शिकायतों के अवसरों को कम करना है तो क्या करना होगा? तो आपको क्या करना होगा, उनमें बैंकिंग सेवाओं की समझ में आप सुधार लाएंगे, तभी आप जो है शिकायतों के अवसरों को कम कर पाएंगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। नेक्स्ट है, भुगतान और निपटान प्रणालियों के पर्यवेक्षण के अधीन है। भुगतान और निपटान जो प्रणालियां हैं किसके अधीन है? Payments and settlement systems are under the supervision of. भुगतान और निपटान प्रणालियां किसके अन-, अ, मतलब सुपरविजन में रहती हैं? भारत, यहाँ पे ऑप्शन है भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम, National Payment Corporation of Indian, भारतीय राष्ट्र भारतीय प्रतिभूति और विनिमय board, Securities Exchange Board of India, भारतीय समाशोधन निगम यानी क्लीनिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, भारतीय Reserve Bank, Reserve Bank of India. तो भुगतान जो पेमेंट और सेटलमेंट का सिस्टम होता है वो आरबीआई के अधीन होता है, जो सुपरविजन में आरबीआई रहती है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ये डी नंबर सही होगा, आरबीआई, ठीक है, डी, डी नंबर आरबीआई। दोस्तों इसी तरह के क्वेश्चन पाने के लिए हमारे चैनल IICT institute, आप सभी को ज-, जिस चैनल पर आप ये वीडियो देख रहे हैं iict institute देख रहे हैं, यहाँ पर आप सभी को बहुत ही लेटेस्ट वीडियोज आप सभी को देखने को मिलती रहेंगी। तो आप हमारे चैनल iict institute को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी नंबर आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औपचारिक वित्तीय प्रणाली द्वारा असुविधा प्राप्त निम्न आय समूहों को
वित्तीय सेवाओं की सुपुर्दगी कहलाती है। क्या कहलाती है? Delivery of financial services by the formal financial system to the disadvantage low income group is called. क्या कहलाती है? जो लो इनकम क्या कहलाती है? ऑप्शन है प्राथमिकता प्राप्त बैंकिंग यानी प्रायोरिटी बैंकिंग, समा सामाजिक banking, social banking, social banking, corporate सामाजिक दायित्व, कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, वित्तीय समावेशन, फाइनेंशियल इंक्लूजन। तो औपचारिक वित्तीय प्रणाली द्वारा द्वारा जो असुविधा प्राप्त निम्न आय समूहों को वित्तीय सेवाओं की सुपुर्दगी जो होती है वो कहलाती है क्या? ऑप्शन आपको दिख रहा है, डी नंबर ऑप्शन को दिख रहा है आपका वित्तीय समावेशन, जो कि ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा, वित्तीय समावेशन। ओके, यही क्वेश्चन का आंसर होगा वित्तीय समावेशन। ये सारे क्वेश्चन आप सभी रट लीजिएगा, यही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे और इन्हीं क्वेश्चनों से आप सभी को बेनिफिट मिलने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, P M J D Y के अधीन खोले गए बैंक खातों में न्यूनतम शेष रखा जाना चाहिए। What are the minimum balance to the to be maintain in bank account on are opened under P M J D Y. तो P M J D Y के अधीन खाता जो खोलने के लिए न्यूनतम क्या रहना चाहिए? यहाँ पे ऑप्शन है कोई न्यूनतम शेष निर्धारित नहीं किया गया, there is no minimum balance stipulation, five rupees, ten rupees, hundred rupees. तो P M J D Y के अधीन अगर खाता खोलने की जो न्यूनतम आ, वो होती है बैलेंस की मैंडेटरी जो चीज़ होती है वो क्या है कि बैलेंस कितना होना चाहिए। तो P M J D Y के लिए कोई न्यूनतम शेष निर्धारित नहीं किया गया है, ठीक है, कोई न्यूनतम शेष निर्धारित नहीं किया गया है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही है, ऑप्शन ए कोई न्यूनतम शेष निर्धारित नहीं किया गया है।
ओके ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुपे डेबिट कार्ड के उपयोग के लिए आवश्यक पिन का पूर्ण रूप निम्नलिखित में से कौन सा है? तो आप which one of the following is the full form of PIN required the using using the RuPay debit card. आप लोग रुपे डेबिट कार्ड यूज करते हैं यानी डेबिट कार्ड जिसको एटीएम बोलते हैं, एटीएम आप लोग यूज ही करते होंगे, लेकिन आप लोग जो एटीएम यूज करते हैं बैंक में पैसा जब निकालने जाते हैं तो वहाँ पर आप सभी को एक चार अंकों का पिन देना होता है, चार अंकों का आपको पिन देना होता है, तभी आपका जो बैलेंस है, तभी आपका जो पैसा है वो निकलता है। अगर आप वो पिन नहीं देंगे तो आप पैसा नहीं निकाल सकते हैं। तो उसी पिन की बात हो रही है, उस पिन का फुल फॉर्म कह रहा है क्या है। तो फुल फॉर्म आप ऑप्शन में देखेंगे, ऑप्शन में है people identity number, people identity numeral, personal idea number, personal identification number. तो जो पिन का फुल फॉर्म होता है वो होता है personal identification number. D number आपका सही है, पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर, जिसका शॉर्ट में नाम होता है पिन और फुल फॉर्म होता है पर्सनल आइडेंटिफिकेशन, जो आप रुपे डेबिट कार्ड यानी डेबिट कार्ड जो एटीएम यूज करते हैं उनके लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के अंतर्गत जीवन बीमा योजना में सहभागी बैंक। तो सहभागी बैंक क्या होते हैं? The participating banks in the life insurance scheme under Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana are. यहाँ पे ऑप्शन है प्रशासक, एडमिनिस्ट्रेटर्स, मास्टर पॉलिसी धारक, मास्टर पॉलिसी होल्डर्स, प्रधान पॉलिसी धारक, प्रिंसिपल पॉलिसी होल्डर्स और बीमाकर्ता। तो यहाँ पे जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के अंतर्गत जीवन बीमा योजना में सहभागी बैंक, बैंक या पोस्ट ऑफिस जो भी होते हैं, पोस्ट भी होते हैं, पोस्ट ऑफिस में भी बीमा होते हैं और बैंक में भी होते हैं। तो जो पोस्ट में होंगे तो पोस्ट ऑफिस वाले और जो बैंक में होंगे बैंक वाले, तो वो एक प्रकार से क्या होते हैं, ये चार ऑप्शन आपको दिया है। तो जो बैंक या पोस्ट ऑफिस वाले होते हैं वो एक प्रकार से क्या होते हैं, वो होते हैं मास्टर पॉलिसी धारक। मास्टर पॉलिसी धारक उनको कहला कहा जाता है, जो कि ऑप्शन बी नंबर में है मास्टर पॉलिसी धारक। अगर बैंक वाला कोई खाता खोलता है बीमा वाला, तो बैंक का अंतर्गत वो मास्टर पॉलिसी धारक होंगे। अगर पोस्ट ऑफिस में होगा तो वो भी मास्टर पॉलिसी धारक पोस्ट ऑफिस में कहलाए जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यदि पीएमजेडीवाई खाता धारक चेकबुक प्राप्त करने का इच्छुक हो तो उसे यहाँ पे क्या करना चाहिए कह रहा है। अगर पीएमजेडीवाई खाता धारक चेकबुक प्राप्त करना चाहता है तो क्या है, if the PMJDY account holder wishes to get chequebook he या सी, उसको क्या करना होगा या उसे क्या होगा। यहाँ पे ऑप्शन है न्यून बैंक के न्यूनतम शेष मानदंड यदि कोई हो को पूरा करना होगा। Will have to fulfil minimum balance criteria if any of the bank, bank की न्यूनतम शेष आवश्यकता को पूरा नहीं करना होगा। Will not have to fulfil minimum balance requirement of the bank. PMJDY खाते को बचत बैंक खाते में बदलवाना होगा। Will have to convert PMJDY account into saving bank account. Chequebook नहीं मिल सकती क्योंकि पीएमजेडीवाई खाते में इसका प्रावधान नहीं है। तो जो अगर आप सभी पीएमजेडीवाई खाता धारक हैं, आप चेकबुक प्राप्त करना चाहते हैं तो क्या आपको बैंक में मिलेगी या नहीं। आप सभी को वैसे पता भी होगा कि पीएमजेडीवाई में चेकबुक नहीं मिल सकती है क्योंकि इसका प्रावधान चेकबुक का नहीं किया गया है इस पीएमजेडीवाई खाता में। तो ये प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री जनधन योजना वाला खाता होता है, उसमें चेकबुक आपको नहीं मिल सकती है। ये खाते में ही अब नहीं किया गया है कि आपको चेकबुक मिले, ठीक है। तो चेकबुक आपको नहीं मिल सकती है पीएमजेडीवाई खाता धारक। तो ये आपका ऑप्शन डी नंबर सही होगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। दोस्तों पीएमजेडीवाई के अधीन निम्नलिखित में से कौन सा या से खाता या खाते खोले जाने का या के पात्र हैं। तो दोस्तों जो पीएमजेडीवाई है उसके विषय में ये क्वेश्चन है कि पीएमजेडीवाई खाता निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से खोले जा सकते हैं। यही क्वेश्चन आपको अंग्रेजी में इस तरह मिलेगा कि which of the following accounts is या are eligible to be opened under PMJDY Y PMJDY के अधीन निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से खाता या खाते खोले जाने के पात्र हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन है निरक्षर व्यक्तियों के नाम पर खाते, accounts in the name illiterate person, यानी लिटरेचर व्यक्ति भी खोल सकते हैं, इलिटरेचर निरक्षर या साक्षर दोनों खोल सकते हैं, संयुक्त खाते ज्वाइंट अकाउंट, वैयक्तिक खाते यानी इंडिविजुअल अकाउंट्स, उपर्युक्त सभी। तो दोस्तों जो पीएमजेडीवाई होता है प्रधानमंत्री जन धन योजना, उस खाता को खोलने के लिए सभी पात्र हैं, निरक्षर भी पात्र है, संयुक्त खाते भी खोल सकते हैं, वैयक्तिक भी खोल सकते हैं, यानी इन सभी में से क्या है, उपर्युक्त सभी ऑप्शन आपका सही होगा कि सभी व्यक्ति खाते खोल सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, डीबीटीएल, डीबीटीएल के अधीन आर्थिक सहायता का लाभ प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित में से किसका होना आवश्यक है? डीबीटीएल डायरेक्ट बेनिफिशियरी ट्रांसफर, और एल का मतलब होता है एलपीजी। एलपीजी के अधीन यानी एलपीजी में जो डीबीटीएल होती है उसकी सहायता का लाभ प्राप्त करने के लिए कह रहा है निम्नलिखित में से किसका होना आवश्यक है। ऑप्शन है यहाँ पे बैंक खाता, bank account, PAN number, ration card और टेलीफोन बिल। तो अगर डीबीटीएल का लाभ लेना चाहते हैं तो आप सभी को सबसे पहले आपके पास एक अकाउंट होना चाहिए, बैंक खाता होना चाहिए, तभी आप डीबीटीएल के अधीन आर्थिक सहायता का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कारोबार सुसाधकों जिसको कहते हैं बीएफ के लिए क्या डूज करें कृत्यों में शामिल है। यहाँ पे कहता है कि जो अगर आप बी एफ बनेंगे तो उनमें से आपको क्या करना चाहिए जो इस बताए गए ऑप्शन में शामिल है। यही अंग्रेजी में मिलेगा dos for B F includes. Number एक है ग्राहक से संबंधित जानकारी की गोपता गोपनीयता बनाए रखना, तो ग्राहक से संबंधित जानकारी की गोपनीयता भी बनाए रखना चाहिए। नंबर दो है स्थानीय राजनीति में शामिल ना होना, राजनीति में शामिल भी नहीं होना चाहिए, और जातिगत पूर्वाग्रह ये भी नहीं करना चाहिए। तो maintain recovery of the customer information, non indulgence in local politics, caste bias. ठीक है, तो यहाँ पे जो कारोबार सुसाधक होते हैं उनके लिए कह रहा है क्या क्या नहीं करना चाहिए, क्या करना चाहिए। तो सबसे पहला है ग्राहकों से संबंधित जानकारी की गोपनीयता बनाए रखना चाहिए, जो कि कारोबार सुसाधकों के लिए एक महत्वपूर्ण कार्य होता है कि गोपनीयता जरूर बनाए रखें।
और दूसरा नंबर है इस स्थानीय राजनीति में शामिल न होना। यहाँ पे करना, करना कह रहा है ना, तो यानी स्थानीय राजनीति में शामिल नहीं होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे जातिग्रह पूर्वग्रह, जातिग्रह पूर्वग्रह, ये जो ऑप्शन है तीन नंबर, ये तो नहीं कह रहा है ना क्या करना चाहिए, तो यहाँ पे ये नहीं करना चाहिए, तो इसलिए ऑप्शन क्या है एक और दो, आपके सी नंबर सही होगा, केवल एक और दो सही है। ओके, क्वेश्चन को आपको सही से पढ़ना है तभी आपको आंसर मिलेगा, क्योंकि कुछ क्वेश्चनों में ही आंसर छिपा होता है, इसलिए आप सभी पहले क्वेश्चन को एक बार ध्यान से पढ़िए, ना समझ में आए उसको दोबारा रिपीट करिए, तभी आपको क्वेश्चन का आंसर मिलेगा, अन्यथा आप निगेटिव पहुंच जाएंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे ग्रामीण ऋण के संबंध में कह रहा है कि कारोबार सुलभकर्ता या प्रतिनिधि अन्य बातों के साथ साथ क्या करेंगे। In respect of rural credit a business facilitator या करस्पॉन्डेंट एमंग अदर। ग्रामीण ऋण के संबंध में जो कारोबार सुलभ करता है वो क्या-क्या करेगा। ऑप्शन है ऋण निर्णयों को समर्थ या सक्षम करने के लिए ग्राहक की प्रोफाइल के लिए जानकारी एकत्र करता है। Collect information for customers profile to enable credit decision. KYC या एएमएल के परिप्रेक्ष्य से ग्राहक को स्वीकार करने पर निर्णय लेता है। Decides on accepting a customer from KYC या एएमएल पर्सपेक्टिव। ऋण आवेदन पर ऋण निर्णय लेता है। Takes credit decision on a loan application. उधारकर्ता के चूक करने पर ऋण वापस मांगता है। Recalls a loan where the borrowers है डिफॉल्टेड। ऐसा तो नहीं होता है, अगर उधारकर्ता चूक कर देगा तो ऋण वापस नहीं लेगा, जब वो भरेगा नहीं तब तक आप जबरदस्ती नहीं ले सकते हैं। ऋण आवेदन पर ऋण ले निर्णय लेता है तो ऋण निर्णय लेने का कार्य कारोबार सुलभकर्ता का नहीं होगा। केवाईसी एमएल के परिप्रेक्ष्य से ग्राहक को स्वीकार करने पर निर्णय, ये भी, ये तो केवाईसी तो होगी ही, ठीक है। ऋण निर्णयों को समर्थ या सक्षम करने के लिए ग्राहक की प्रोफाइल के लिए जानकारी एकत्र करता है। यस, सबसे पहले तो ग्राहक की प्रोफाइल की जानकारी एकत्र करेगा, जिसमें आपकी केवाईसी, उसमें आपकी सिबिल भी होगी और प्रोफाइल भी होगी कि ये कैसा बंदा है, तो वही आपका ये ए नंबर आपका सही होगा कि ऋण निर्णयों को समर्थ या सक्षम करने के लिए ग्राहक की प्रोफाइल के लिए जानकारी एकत्र करता है। आंसर आपका ए नंबर ही सही होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लेन देन के प्रकार के आधार पर बैंक और ग्राहक के बीच कई प्रकार के संबंध हो सकते हैं। निम्नलिखित में से किस कार्य के परिणाम स्वरूप बैंकर ग्राहक का संबंध नहीं बनता है? यही क्वेश्चन आपको अंग्रेजी में मिलेगा। Relationship between the banker and customer can be various types depending on the types of transaction. Which one of the following does not result in the banker customer relationship. Option है माल को बैंक की सुरक्षित अभिरक्षा में रखना, keeping goods in safe custody with the bank, bank के माध्यम से रिश्तेदारों को धन विप्रेषित करता करना, remitting money to relatives through the bank, bank से उधार लेना, borrowing money from the bank, bank के कारोबार संपर्की के रूप में उसके लिए काम करना, working for the bank as its business correspondent. यहाँ पे सबसे पहले आप क्वेश्चन को समझिए, क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि लेन देन के आधार पर बैंक और ग्राहक के बीच कई प्रकार के संबंध हो सकते हैं। निम्नलिखित में से किस कार्य के परिणाम स्वरूप बैंकर ग्राहक का संबंध नहीं बनता? तो बैंकर और ग्राहक का संबंध क्या नहीं बनता कि बैंक के माध्यम से रिश्तेदारों को धन विप्रेषित करना, ये बैंकर और ग्राहक के बीच संबंध नहीं बनता। ओके, ऑप्शन क्या है? बी नंबर आपका सही होगा, ग्राहक और बैंक के बीच में संपर्क संबंध नहीं बनता। ओके, नेक्स्ट है कि वर्तमान दिशा निर्देशों के अनुसार कारोबार प्रतिनिधि द्वारा निम्नलिखित में से कौन से कार्यकलाप की कलाप किए जा सकते हैं? नंबर एक, धन प्रबंधन पर सलाह, ये बीसी के लिए है। ऋण परामर्श, ऋण आवेदनों का मूल्यांकन और मंजूरी। नंबर चार, सूक्ष्म बीमे की बिक्री। यही आंसर क्वेश्चन आपको अंग्रेजी मिलेगा। Which of the following activities may be undertaken by a business correspondent as per extant guidelines. Number एक कह रहा है advice on managing money. Number दो, डेप्ट काउंसलिंग। नंबर तीन, appraisal and sanction of loan application. Number चार, सेल ऑफ माइक्रो इंश्योरेंस। तो जो बीसी का कार्य होता है, तो बीसी का कार्य होता है धन प्रबंधन पर सलाह देना, धन प्रबंधन पर सलाह देना, एडवाइस ऑन मैनेजिंग मनी, ऋण परामर्श, ऋण लेने से संबंधित भी वो दे सकता है, ऋण आवेदनों का मूल्यांकन और मंजूरी, मंजूरी भी दे सकता है, ऋण आवेदनों का मूल्यांकन और मंजूरी, तो ऋण आवेदनों का मूल्यांकन और मंजूरी करने का कार्य ये बैंक मित्र का नहीं होता है। सूक्ष्म बिक्री की बीमे की बिक्री ये कर सकता है। तो ऑप्शन यहाँ पे आपका एक नंबर सही होगा, केवल एक, दो और चार। तीसरा नंबर आपका गलत होगा क्योंकि ऋण आवेदनों का मूल्यांकन और मंजूरी बैंक कारोबार प्रतिनिधि नहीं दे सकता, वो बैंक के माध्यम से ही आप सभी को मिलेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पीएमजेडीवाई के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Which one of the following statement is correct regarding PMJDY? प्रधानमंत्री जनधन योजना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कौन सा कथन सही है? ऑप्शन है, बैंक खाता बैंक शाखा परिसर से बाहर खोला जा सकता है, bank account can be opened outside of a branch premises, ये नहीं होगा क्योंकि बैंक के बाहर नहीं खोला जा सकता है। नंबर दो है, बैंक खाता केवल एकल नाम पर खोला जा सकता है, bank accounts can be open in a single name only, तो बैंक खाता ज्वाइंट में भी खोला जा सकता है। बैंक खाता केवल न्यूनतम जमा के साथ खोला जा सकता है, bank account can be open with minimum deposit only. Bank खाता केवल निर्धारित दिनों को खोला जा सकता है, bank account can be open on fixed days only, ये भी गलत है। तो आपका सी नंबर सही होगा, बैंक खाता केवल न्यूनतम जमा के साथ खोला जा सकता है, यानी आप कितना भी कम से कम जमा कर सकते हैं वो आपकी कोई लिमिट नहीं है, न्यूनतम जमा भी के साथ खोल सकते हैं। ठीक है, ऑप्शन आपका सही होगा जो सी नंबर सही होगा, बैंक खाता केवल न्यूनतम जमा के साथ खोला जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसी ग्राहक को बैंकिंग पहलू समझाने का सबसे अच्छा तरीका है। तो the best way to explain a banking aspect to a customer is, सबसे अच्छा तरीका क्या है ग्राहक को बैंकिंग पहलू समझाने का? ऑप्शन है इसके बारे में सरल तरीके से बताना, to tell about it in a simple manner, इसे विनियामक तरीके से वर्णित करना, to describe it in a regulatory manner, इसे उत्पाद मैनुअल में दिए गए रूप में वर्णित करना, to describe it as given in the product manual, इसे तकनीकी शब्दों और वाक्यांशों में वर्णित करना, to describe in technical words and phrases. तो ग्राहक को बैंकिंग पहलू समझाने का सबसे अच्छा तरीका क्या होगा? ऑप्शन में आपको बताया है। तो सबसे अच्छा तरीका क्या है आपको समझ में आ रहा है कि इसके बारे में सरल तरीके से बताना ग्राहक को बैंकिंग पहलू समझाने का सबसे अच्छा तरीका होता है कारोबार प्रतिनिधि का। ओके, ऑप्शन ए नंबर आपका सही होगा, to tell about it in a simple manner. Okay, next question है NFC, NFC mobile banking mobile contact less card device के मामले में जमा लेन देन ग्राहक के खाते और कारोबार प्रतिनिधि के खाते के बीच किस आधार पर निपटाए जाते हैं? In case of NFC mobile contactless card device deposit transaction are settled between the customer account and the business correspondent account. तो जो एनएफसी का लेन देन का मामला होता है तो वो किस आधार पर निपटाए जाते हैं? यहाँ पे ऑप्शन है मासिक, मंथली, दैनिक, डेली, तत्काल, इंस्टेंटली, साप्ताहिक, वीकली। तो जो एनएफसी का मामला होता है, एनएफसी में तुरंत तुरंत कंटैक्टलेस कार्ड के माध्यम से निपटान किए जाते हैं और जो ट्रांजैक्शन का मामला होता है तुरंत होता है, इंस्टेंट होता है, तत्काल कार्य होता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी नंबर आपका सही होगा, तत्काल। ओके दोस्तों, इसी तरह के क्वेश्चन पाने के लिए हमारे चैनल IICT institute को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप नए हों। अगर आपका कोई मित्र या कोई भी करीबी हो जो इस तरह के वीडियो चाहना पाना चाहते हैं तो उनको भी इस वीडियो की लिंक शेयर करें। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कोई ग्राहक डेबिट कार्ड को कॉन्टैक्ट कार्ड से युक्त हैंड हेल्ड डिवाइस पर स्वाइप करता है तो क्या होता है? When a customer swipe the debit card on a handheld device with contact card, जब कोई ग्राहक कॉन्टैक्ट कार्ड से युक्त हैंडहेल्ड डिवाइस पर स्वाइप करता है क्या अपना डेबिट कार्ड, तो क्या होता है? डिवाइस ग्राहक का विवरण बतलाता है। The device announce the customer details, device screen ग्राहक का विवरण प्रदर्शित करता है। The device screen displays the customer details, ग्राहक का विवरण एजेंट के मोबाइल पर फ्लैश किया जाता है। The customer detail are flash on agent's mobile screen, ये तो गलत है, उपर्युक्त में से कोई नहीं, नन ऑफ द एबव। तो डिवाइस ग्राहक का विवरण बतलाता है, ऑप्शन क्या है यहाँ पे? डिवाइस तो ग्राहक का विवरण बताएगा नहीं क्योंकि बोलने का ऑप्शन नहीं होता है, बोलेगा नहीं। डिवाइस स्क्रीन का विवरण प्रदर्शित करता है, डिवाइस जो होगी वो स्क्रीन पर ग्राहक का विवरण प्रदर्शित करेगा, यानी डिवाइस स्क्रीन ग्राहक का विवरण प्रदर्शित करता है। तो आपका ऑप्शन यही सही होगा, डिवाइस स्क्रीन ग्राहक का विवरण प्रदर्शित करता है, जो कि ऑप्शन बी नंबर में आपको देखने को मिल रहा है, डिवाइस स्क्रीन ग्राहक का विवरण प्रदर्शित करता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत वित्तीय सेवाएँ प्रदान करने में कारोबार प्रतिनिधि की महत्वपूर्ण भूमिका होती है और उन्हें, उन्हें के रूप में जाना जाता है। Business correspondents have a key role in providing financial services under Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana and are known as. तो जो सर्विस प्रदान करते हैं वो किसके नाम से जाने जाते हैं, ऐसा पूछ रहा है। तो प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत वित्तीय सेवाएँ प्रदान करने में जो कारोबार प्रतिनिधि की महत्वपूर्ण भूमिका होती है उसको क्या कहते हैं? ऑप्शन है ग्राहक मित्र, जनधन मित्र, बैंक मित्र, बैंक प्रतिनिधि। जो बैंक मित्र जो होते हैं वही सारे कार्य करते हैं, बैंक में बैंक मित्र ही होते हैं जो वित्तीय सेवाएँ प्रदान करने के लिए नियुक्त किए जाते हैं। ठीक है, ऑप्शन सी नंबर आपका सही है, बैंक मित्र। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत एक आंख की हानि के मामले में उपलब्ध बीमा सुरक्षा है। Under Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana the cover available in case of loss of one eye is. तो दोस्तों प्रधानमंत्री जो सुरक्षा बीमा योजना है उस स्कीम के तहत अगर किसी भी लाभार्थी का एक आंख चली गई तो उस मामले में कह रहा है कि यहाँ पे उसकी जो बीमा सुरक्षा की रकम है वो कितनी आपको मिलेगी। यहाँ पे ऑप्शन है ए नंबर में पचास हज़ार, बी नंबर में पाँच लाख, सी नंबर में है दो लाख और डी नंबर में है एक लाख रुपए। तो दोस्तों प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत अगर किसी भी व्यक्ति की एक आंख चली गई, अगर one of loss of eye है, एक आंख की हानि हो गई है, तो उसको एक लाख रुपए का जो मुआवजा यानी उसका क्लेम मिलेगा इस बीमा के लिए, ठीक है, इस बीमा में अगर वो एनरोल्ड है तो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राहकों के लिए ग्राहकों के लिए नकदी रहित खरीदियों को सुगम बनाने के लिए कारोबार संपर्की, जिनको बीसी बोलते हैं, बिजनेस करस्पॉन्डेंट, केंद्रों पर मौजूद उपकरण निम्नलिखित में से कौन सा है? क्वेश्चन अंग्रेजी में है, which one of the following is the device at BC centres for facilitating cashless purchases to customers. तो कस्टमर के लिए यानी ग्राहकों के लिए नकदी रहित खरीदियों को सुगम बनाने के लिए कह रहा है कारोबार संपर्की यानी बिजनेस करस्पॉन्डेंट केंद्रों पर मौजूद उपकरण निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑप्शन है biometric, POS machine, POS machine, ATM, kiosk. POS का मतलब पॉइंट ऑफ सेल मशीन जो होती है, biometric, POS machine, ATM, kiosk. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा क्या होगा? सही आंसर इस क्वेश्चन का होगा option number B, POS machine. Okay, next question है दोस्तों, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना को उपलब्ध है। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना इज अवेलेबल टू. तो प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना किनको उपलब्ध है कह रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है बैंक के सभी जमाकर्ताओं, all depositors of the bank, केवल ऐसे जमाकर्ताओं जिन्होंने प्रधानमंत्री जनधन योजना के अधीन खाते खोले रखे हैं, only the depositors who have opened accounts under PMJDY। तीसरा ऑप्शन है केवल गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रहे व्यक्तियों, only persons living below poverty line. और लास्ट ऑप्शन है डी नंबर की 18 से 70 वर्ष की आयु वाले सभी बैंक खाता धारक व्यक्तियों, all individual bank account holders in the age of 18 to 70। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा दोस्तों, आपको बताना है इस क्वेश्चन का सही आंसर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा all individual bank account holder in the age of 18 to 70। 18 से 70 वर्ष की आयु वाले सभी बैंक खाता धारक व्यक्तियों को प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का लाभ मिलेगा, वो उन्हीं के लिए उपलब्ध है। ऑप्शन डी नंबर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, डीबीटीएल डीबीटीएल के अधीन लोगों को निम्नलिखित में से कौन सी सुविधा प्रदान की जाती है? Which one of the following facilities is being extend to the people under the DBTL. तो डीबीटीएल का नाम आपने सुना होगा, एलपीजी आर्थिक सहायता का प्रत्यक्ष लाभ टोकन, ये डीबीटी का ऑप्शन, ये आप ऑप्शन बताएंगे, आप चार ऑप्शन में से सही ऑप्शन कौन सा होगा। तो पहला ऑप्शन क्या है, एलपीजी आर्थिक सहायता का प्रत्यक्ष लाभ टोकन यानी direct beneficiary token of LPG subsidy. B number है एलपीजी आर्थिक सहायता का प्रत्यक्ष लाभ अंतरण यानी direct beneficiary transfer of LPG. LPG आर्थिक सहायता का प्रत्यक्ष बिल अंतरण, direct bills transfer of LPG subsidy. और लास्ट ऑप्शन है एलपीजी आर्थिक सहायता का प्रत्यक्ष bill token, direct bill token of LPG subsidy. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? आपके स्क्रीन में चार ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं और चार में से एक ऑप्शन होगा जो कि ऑप्शन होगा बी नंबर का, एलपीजी आधार आर्थिक सहायता का प्रत्यक्ष लाभ अंतरण। एलपीजी आर्थिक सहायता का प्रत्यक्ष लाभ अंतरण, direct beneficiary transfer to transfer of LPG subsidy, B number आपका सही होगा। ओके, नेक्स्ट है अनिवासी भारतीय जिसको एनआरआई बोलते हैं, लोक भविष्य निधि खाता पीपीएफ खोल सकता है। An NRI open a PPF PPF account. तो एनआरआई जो है वो क्या पीपीएफ अकाउंट खोल सकता है या नहीं, ये आपको बताना है। तो ऑप्शन ए में है नहीं खोल सकता, नॉट कैन नॉट ओपन, खोल सकता है कैन ओपन, खोल सकता है बशर्ते खाते में जमा विदेशी मुद्रा में किया गया हो, can provided the deposit in the accounts are made in foreign currency. और डी नंबर है खोल सकता है लेकिन उसे एसबी ब्याज दर मिलेगी, can open but he S C will get SB interest rate. तो इस क्वेश्चन में आ, क्या है कि एनआरआई खाता खोल सकता है या नहीं खोल सकता है बताना है। तो एनआरआई जो होते हैं वो खाते नहीं खोल सकते हैं, पीपीएफ अकाउंट नहीं खोल सकते हैं। Okay, NRI can not open PPF account. Next question है दोस्तों, एक अधीर ग्राहक से निपटने के लिए संभावित रणनीति क्या हो सकती है? What can be a likely strategy to deal with an important customer? Option है सक्रिय रूप से सुने और दोहराव वाले प्रश्नों से बचें, listen actively and avoid repetitive question, दोहराव वाले क्वेश्चन से बचें। बी नंबर है समस्या के समाधान में दक्ष बने, जरूरत पड़ने पर वरिष्ठों को शामिल करें। Be efficient towards solving problem, यहाँ पे सॉल्विंग की जगह में होगा solving, sorry, involve seniors in need be. C number है ग्राहक के साथ बहस से बचें, धैर्य बनाए रखें, avoid arguments with the customer, be patient. तो ग्राहक के साथ बहस से बचें या धैर्य बनाए रखें। ओके, डी नंबर है ग्राहक बैंक की नीतियां केवल दिशा निर्देश हैं, ग्राहक की सेवा करने के लिए आप उनकी अनदेखी कर सकते हैं। Banks policies are guidelines, only you may overlook them to reserve serve the customer. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है, ऑप्शन आपको बताने हैं। चौरानवे का क्वेश्चन है, आपको सही आंसर बताना है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा दोस्तों? ऐसे क्वेश्चन तो आप देखकर बता सकते हैं क्योंकि ये एक्सपीरियंस पर निर्भर करता है आप सभी के।
तो यहाँ पे बी नंबर है, समस्या के समाधान में दक्ष बने, जरूरत पड़ने पर वरिष्ठों को शामिल करें, यही ऑप्शन आपका सही होगा। यानी, आ, be efficient toward solving problem, involve seniors if need be, ठीक है, बी नंबर आपका सही होगा इस चौरानवे के क्वेश्चन का। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक गैर वित्तीय लेन देन नहीं है? Which one of the following is not a non financial transaction. तो नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन कौन सा नहीं है, आपको ऑप्शन में देख के बताना है। शेष पूछताछ, बैलेंस इंक्वायरी तो आप बैंक में कर सकते हैं, फाइनेंशियल लेन देन है। लेन देन अलर्ट, ट्रांजैक्शन अलर्ट होता है, जब लेन देन करते हैं तो आपके मोबाइल में मैसेज जाता है या जानकारी मिलती है। डीटीएच रिचार्ज, ये डीटीएच रिचार्ज जो है ये एक प्रकार का लेन देन का, आ, गैर लेन देन है एक प्रकार का, ये वित्तीय लेन देन नहीं है। तो डीटीएच रिचार्ज इसी क्वेश्चन का सही आंसर आपका होगा सी नंबर। और लघु विवरण, मिनी स्टेटमेंट भी आपका बैंक से होगा, तो डीटीएच रिचार्ज आपका इस क्वेश्चन का, अ, सही आंसर होगा, जो कि एक गैर वित्तीय लेन देन नहीं है। ओके, नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों, नाबार्ड ने उन्नीस सौ बयासी में ऋण के माध्यम से विकास के पांच सिद्धांतों का प्रचार करने के लिए वीवीवी कार्यक्रम शुरू किया। वीवीवी का पूर्ण रूप क्या है? NABARD in 1982 has started VVV program to propagate the five principles of development through credit. What does VVV stand for? तो यहाँ पे इनका मोटो है, यहाँ पे मेन मकसद क्या है, मेन उद्देश्य इस क्वेश्चन का है कि वीवीवी का फुल फॉर्म क्या है। तो दोस्तों मैंने वीवीवी के फुल फॉर्म कई बार बताए हैं अपने क्वेश्चनों की सीरीज पर, एक बार नहीं कई बार आप सभी को बताए हैं, तो आप सभी को इस क्वेश्चन की जानकारी तो होगी ही कि वीवीवी का पूर्ण रूप क्या होता है। तो वीवीवी का पूर्ण रूप होता है विकास वॉलंटियर वाहिनी। बी नंबर में विकास वॉलंटियर वाहिनी, बी नंबर आपका सही आंसर होगा, ठीक है, वीवीवी का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें अपनी बचतों को बैंक में सुरक्षित रखना चाहिए क्योंकि we should keep our savings with banks, with banks because, because bank में रखना चाहिए। क्यों रखना चाहिए? क्योंकि आपको पता है कि क्यों रखना चाहिए, ऑप्शन बताने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी बताए दे रहे हैं। यह सुरक्षित है, ब्याज मिलता है, किसी भी समय निकाला जा सकता है, ऊपर में से सभी। तो ब-, बैंक में पैसा रखने से क्या होता है, आपको ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं, सुरक्षित भी है, ब्याज भी मिलेगा, किसी भी समय निकाल भी सकते हैं, ठीक है। आपका डी नंबर सही होगा, डी नंबर उपर्युक्त में से सभी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन दोस्तों दिख रहा है आपको स्क्रीन में, बैंक इनमें से लोन नहीं देता है, bank does not give loan against. तो बैंक इनके खिलाफ लोन नहीं देता है, यानी इनमें से लोन नहीं देता है। किसमें नहीं देता है? सोने के आभूषण खरीदने में, गोल्ड ऑर्नामेंट्स में, एलआईसी पॉलिसी में नहीं देता है, लॉटरी टिकट में नहीं देता है, कि एनएससी में नहीं देता है। तो किसमें नहीं देता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है बैंक इनमें से लोन नहीं देता है तो बैंक दोस्तों लॉटरी टिकट में लोन नहीं देता, ऑप्शन सी नंबर आपका सही है, ठीक है। लॉटरी टिकट में बैंक लोन नहीं देता है, यही आपको सही आंसर होगा, लॉटरी टिकट। ओके, तो दोस्तों अब अगला क्वेश्चन 99 का है, एटीएम पासवर्ड शेयर करना चाहिए। ATM password to be shared only with. आपके पास एटीएम है, डेबिट कार्ड है, तो उसको शेयर करना चाहिए क्या? उसका पासवर्ड आपको शेयर करना चाहिए या नहीं चाहिए, ये आपको क्वेश्चन में पूछ रहा है। तो किसको शेयर करना चाहिए? जीवन साथी को, कि आज्ञाकारी पुत्र को, ओबीडिएंट सन को, आज्ञाकारी पुत्री को, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों मैं आपसे बताना चाहता हूं कि आप सभी को ये चीज़ें पता भी होगी, एटीएम पिन हमेशा गोपनीय रखा जाता है, ये किसी को शेयर नहीं किया जाता है, यहाँ तक कि अपने सगे संबंधी को भी एटीएम पिन शेयर नहीं किया जाता है। तो एटीएम पासवर्ड एक प्रकार से गोपनीय होता है, शेयर करने की ज़रूरत नहीं होती है, इसीलिए आपका इस क्वेश्चन का डी नंबर सही होगा, इनमें से कोई नहीं। ओके, इनमें से कोई नहीं होगा, किसी को आपको शेयर नहीं करना चाहिए। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जीवन बीमा का अर्थ है, L I C life insurance means. जीवन बीमा का मेन अर्थ क्या होता है? आपने जीवन बीमा का नाम सुना होगा, तो उसका अर्थ क्या होता है? ऑप्शन है मनुष्य का बीमा, इंश्योरेंस ऑफ ह्यूमन, मनुष्य और मवेशियों का जीवन बीमा, insurance of life of human and cattle, मशीनों का जीवन बीमा, insurance of life of machines, मशीनों का बीमा, उपर्युक्त सभी। तो लाइफ इंश्योरेंस का मतलब क्या होता है, जीवन बीमा का, आप सभी को इस क्वेश्चन को पढ़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको पता ही होगा कि लाइफ इंश्योरेंस का मतलब क्या होता है, जीवन बीमा का। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, आ, फिलहाल मैं आपको बता, बता दे रहा हूँ कि इस क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो होगा मनुष्य का बीमा, मनुष्य का बीमा। ओके, ये होता है लाइफ इंश्योरेंस, जीवन बीमा। ओके, तो दोस्तों कैसी लगी ये iibf की 100 क्वेश्चन की सीरीज? आशा करता हूँ आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हमारे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और दोस्तों काफ़ी हमारे जो व्यूवर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, जो भी पढ़ते हैं क्वेश्चंस, तो उनको कुछ क्वेश्चंस गलत मिलते हैं, तो आप सभी से उनके लिए माफ़ी चाहता हूं, क्योंकि, आ, टाइपिंग करने में या हमारी टीम के द्वारा कुछ मिस्टेक हो जाती है, तो, आ, उसके लिए मैंने पीडीएफ प्रोवाइड कर दी है। पीडीएफ में आप सभी को सही आंसर्स मिलेंगे, क्योंकि जो भी नए सुधार किए गए हैं पीडीएफ में सुधार हो गए हैं। और अब लेटेस्ट क्वेश्चन की सीरीज, इससे जो अभी, अ, नए पैटर्न आने वाला है, तो उसकी सीरीज आप सभी को बहुत ही जल्द मिलने वाली है। तो।